हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, जी हाँ, एक बार फिर आपके शर्मा जी आपके साथ, और आज हम रिकॉर्डेड फॉर्मेट में हैं, आज लाइव नहीं है। जी हाँ, मेरे हाँ मेरा मन तो इस चैप्टर को भी लाइव लेने का ही था, बट कल कोटा राजस्थान में इलेक्शन है, लोकसभा इलेक्शन। आप में से भी यदि कोई बुजुर्ग हो, जी हाँ, आप में से भी कोई हो जो दो तीन बार ड्रॉप हाँ कर चुका हो और मतदान देने की हैसियत रखता हो, तो जी हाँ, वोट जरूर करें। जिसको भी देना है, नहीं देना है वो एक अलग बात है, लेकिन वोट जरूर करें। आज इसी वजह से हमें रिकॉर्डेड आना पड़ रहा है, क्योंकि कल जो हमारा लेक्चर शेड्यूल था उसमें एक्चुअली कोटा में वोटिंग डे होने की वजह से ऑफ है, सारे स्टूडियोज भी pw के बंद हैं कोटा में, तो इसलिए हमें ये वाला लेक्चर रिकॉर्डेड फॉर्मेट में लेना पड़ रहा है। अनुभव है ये भी एक तरह का। जी हाँ, लाइव लिया, अब रिकॉर्डेड, अगला डेफिनेटली लाइव लेंगे। जी हाँ बच्चों, इस रिकॉर्डेड वाले में आज हम जो करने वाले हैं वो आप सबको पता है कि आज हम permutations एंड कॉम्बिनेशन, मेरे दिल के बहुत करीब है ये चैप्टर। जी हाँ, जो लोग, जिन लोगों को मैंने पढ़ाया है, जो लोग मुझसे पढ़े हैं, उनको इसका राज भी पता है। ये मेरे कमाई, कमाऊ पूत में से एक पूत है। जी हाँ, इसने बहुत कमा के दिया हमें किसी ज़माने में इस चैप्टर ने। तो ये चैप्टर मेरे दिल के बहुत करीब है। आज इसी चैप्टर के कुछ क्वेश्चंस जो हाँ या तो PYQs हैं, एग्जाम में आए हुए हैं एडवांस में, और या फिर मेरे अपने प्रेम किए हुए हैं कभी ना कभी। जी हाँ, आपको सभी तरह के क्वेश्चन मिलेंगे, कुछ आसान भी होंगे, कुछ गच्चा देने वाले होंगे, कुछ बहुत अच्छे होंगे। और जैसा कि मैं पिछले लेक्चर में भी बोला था, आज फिर कहता हूँ, इस समय में जेईई मेन से jee advanced वाले टाइम पर आपको अपनी मेंटल हेल्थ का ध्यान रखना है। और क्योंकि कल रिजल्ट भी आ चुका है जेईई मेंस का, तो उम्मीद करता हूं आप सभी लोगों का रिजल्ट काफी अच्छा है। यदि किसी का रिजल्ट थोड़ा सा भी अप टू द मार्क नहीं है उसके हिसाब से, तो ये समय है जब आप पैनिक में आ सकते हैं उस रिजल्ट की वजह से। आपको अपने आप पे कंट्रोल करना है। मेंस बहुत अच्छा नहीं हुआ रिजल्ट, कोई बात नहीं, अभी हमें एडवांस देना है। और मैं समझता हूं यहां जो भी लोग हैं, जो भी मुझे सुन रहे हैं या देख रहे हैं, डेफिनेटली ये वो लोग हैं जो वैसे भी बिना iit के सेटिस्फाई नहीं होने वाले थे। जी हाँ, तो अभी आपके पास iit कॉलेज में जाने का मौका बाकी है, समय बाकी है, और आप अपने आप को, जैसा मैंने कहा, शारीरिक व मानसिक रूप से स्वस्थ रखें। आज हम शुरू करने जा रहे हैं ये हमारा चैप्टर, इसमें हम पूरा चैप्टर क्वेश्चंस हाँ के थ्रू रिवाइज करेंगे, सभी तरह के क्वेश्चंस होंगे, सारे कॉन्सेप्ट पे बेस्ड क्वेश्चन होंगे। लेकिन इससे पहले हम जरा हमारे पिछले लेक्चर में जो भी मान लीजिए कोई कमेंट्स हैं, क्योंकि मैं लाइव नहीं हूं इसलिए जो है मैं पिछले लेक्चर के कमेंट्स भी देख रहा हूं कि आज हम पहले वो कमेंट्स देखते हैं, उनमें यदि हमें कुछ मिलता है कि देखते हैं क्या बच्चों ने वाकई कहा है कि भाई जो लेवल वेवल है वो ठीक है या नहीं है, डाउन तो नहीं है या बहुत हाई तो नहीं है। क्योंकि देखो आजकल तो एक मास्टर से ज़्यादा, शर्मा जी से ज़्यादा बच्चे ज्ञानी हैं। शर्मा जी का अनुभव 25 साल का गया जी, क्या लेने, आपको भी पता है क्या लेने। जी हाँ, बच्चा जो है वो खुद से डिसाइड कर रहा होता है। तो एक बार ज़रा उनकी सुन भी ली जाए। मैं देख लेता हूँ कि पिछले लेक्चर में क्या-क्या था और हाँ बच्चों ने क्या-क्या कहा है। चलिए जी, हाँ ये सब तो बकवास है, कुछ और ख़ास बात हो तो। Nice questions, thanks sir. Sir question three में शायद रिक्वायर्ड एरिया आपने दूसरा वाला ले लिया है। सर मेरा अनमार्क्ड एरिया वाला पार्ट सेटिस्फाई कर रहा है, सर एक बार बता दीजिए। तो क्वेश्चन थ्री क्या था बच्चे, एक बार ज़्यादा फटाफट से मैं देख लेता हूँ, तो उसके बाद हम बात करते हैं। ओके, क्वेश्चन थ्री जो है ये हमारा, तो ये तो हो गया क्वेश्चन टू, और, और आगे चलते हैं तो क्वेश्चन थ्री हमारा जी, ओके क्वेश्चन थ्री जो है बच्चे, उसमें वो जो शेडेड एरिया है ना, जो मैंने मार्क किया है, वो माइनस करना है टोटल में से। यानी हमारा एक्चुअल फेवरेबल एरिया जो हमें चाहिए, जहां पर एग्जैक्टली दो इनइक्वालिटी सेटिस्फाई होती है, वो वो है जिसमें हैचिंग नहीं करी है। हैच्ड एरिया वो है जहां पर एग्जैक्टली एक इनइक्वालिटी सेटिस्फाई होती है। तो वो हैच मैंने उसको क्यों किया है, क्योंकि वो निकालना आसान है, बिकॉज ऑफ हमें पता है ट्रायंगल्स हैं, वरना यदि आप वो अनमार्क वाला एरिया निकालेंगे तो वो क्वाड्रिलेटरल्स बन रहे हैं, तो वहां थोड़ी सी कैलकुलेशन आपकी गंदी हो जाएगी। इसलिए ये कहा गया कि वो शेडेड एरिया निकालना है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो हमारा रिक्वायर्ड, रिक्वायर्ड हमारा अनशेडेड ही है, लेकिन शेडेड निकाल कर हमें टोटल में से माइनस करके निकालना है। तो आप यदि हाँ अनशेडेड हाँ वाले से आंसर मैच कर रहा है तो भैया वही निकालना है, बस निकालना कैसे है वो तरीका बताया गया। चलिए बच्चे, तो आज का शुरू करते हैं हमारा लेक्चर। और क्या करने वाले हैं हम जी, आप सभी को पता है कि सारा टॉपिक कवर करेंगे, कंप्लीट कवर करेंगे जी, और किसके थ्रू, क्वेश्चंस के थ्रू करेंगे। और क्वेश्चंस में हमारा पहला क्वेश्चन आ गया है और बिंदास मजेदार क्वेश्चन है जी हाँ। ये अभी कुछ समय पहले ही मैंने हाँ फ्रेम किया है और इसे एक हाँ प्लेटफॉर्म पर एक जगह और मैंने इस क्वेश्चन को कराया था। तो अब क्योंकि बात है jee advanced की, तो ऐसा क्वेश्चन डेफिनेटली होना भी चाहिए। देखते हैं क्या है क्वेश्चन, आप पढ़ते हैं और हम भी पढ़ते हैं साथ में। लेकिन एक चीज मैंने आपसे कहा भी था, मैथ्स का लेक्चर जब भी देख रहे हैं, शर्मा जी को जब सुन रहे हैं, तो पेपर पेन हाथ में होना चाहिए बाबू, है ना। और इतना ही नहीं, यदि रिकॉर्डेड फॉर्मेट में है तो आप पीडीएफ लेके क्वेश्चन पहले से अटेम्प्ट कर लिए हों, सारे क्वेश्चन पहले से ना करें हो तो वन बाय वन क्वेश्चन सामने आता है तो आप अटेम्प्ट करें, उसके बाद शर्मा जी की बकवास सुननी है, ठीक है। अरे शर्मा जी का चेहरा आपको पता ही है ना, जी हाँ, नहीं है ना, बिल्कुल भी आकर्षित करने वाला नहीं, और अजीब सा चेहरा है। तो भाई ऐसे केस में शर्मा जी को कम से कम देखें, कम से कम सुने। गला भी इनका बोला हुआ है, बोलने में भी दिक्कत है, तो भाई इनको तो देखने सुनने में कम ही विश्वास रखें। आप क्वेश्चन खुद से करने में विश्वास रखें। जी हाँ, मैं मानता हूं कि आपने किया होगा बच्चे। तो क्या कह रहा है, in a group of 400 students, जैसा मैंने आपसे कहा कि जो जो चीजें होती हैं, जैसे बच्चे बार बार एक क्वेश्चन सब जगह डालते हैं, क्वेश्चन सॉल्विंग आर्ट क्या है, और मैं हमेशा जब भी हाँ आपके सामने होता हूं मैं इस पर हमेशा फोकस करके इसे बता रहा होता हूं। क्वेश्चन आपको ना, आप यदि पूरा क्वेश्चन एक बार में पढ़ लेंगे ना मेरे बच्चे, तो पीएनसी प्रोबेबिलिटी तो ऐसे चैप्टर हैं जहां क्वेश्चन भी लंबे होते हैं, उनकी लैंग्वेज ज्यादा होती है, काम कम होता है, काम की चीज कम होती है, लैंग्वेज हाँ अंग्रेजी ज्यादा होती है भाई साहब। तो ऐसे केस में तो क्या होता है कि क्वेश्चन देखते ही घबराहट होती है पूरा। यदि एक फर्स्ट फ्लो में, एक ग्लो में, हाँ मतलब एक गो में पढ़ लोगे, वन गो में जैसे ही पढ़ोगे कुछ ना समझ में आने वाला। तो क्या करें, थोड़ा थोड़ा पढ़े, चीजें मार्क करते जाएं, लिखते जाएं, और यदि शक्ल देने की गुंजाइश हो तो शक्ल दीजिए, जैसा मैं हमेशा कहता हूं। 400 लोग हैं और फिर कहता है एटी आर, ध्यान रखिएगा, eighty are influenced by A Armaan Malik. भाई सब आप में से मैक्सिमम लोग जो है आजकल यूट्यूब फॉलो करते हैं, इन्फ्लुएंसर्स से इन्फ्लुएंस्ड है, तो उसी पर फ्रेम किया हुआ क्वेश्चन है। हालांकि मैं मानता हूं कि शर्मा जी ने भी थोड़ा बहुत इन्फ्लुएंस तो किया हुआ है कहा कुछ लोगों को, लेकिन इन लोगों के बराबर तो ना है भाई, ये बड़े लोग हैं, बहुत बड़े लोग हैं। तो जी हाँ, एंड टी थारा भाई जोगिंदर, ओके थारा मारा सबका भाई जोगिंदर, जी हाँ। फिर कहता है कि भाई 80 लोग ऐसे हैं जो अरमान मलिक और थारा भाई जोगिंदर दोनों से इन्फ्लुएंस्ड हैं। फिर कहता है बच्चे कि 90, 90 are influenced by A and D. D यहां कौन है? ध्रुव राठी। आजकल बहुत नाम चल रहा है भाई साहब, आप सब ही जानते हैं, चुनाव का समय है और ये बहुत बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, बहुत बड़े बड़े डाटा के साथ पता नहीं क्या क्या बोल रहे हैं भाई साहब, सही गलत हमें नहीं पता, लेकिन नाम क्योंकि गूंज रहा है हमने यहां भी ले लिया है। जी हाँ, 90 ए एंड डी दोनों से इन्फ्लुएंस्ड है, 100 are influenced by T and D यानी थारा भाई जोगिंदर एंड ध्रुव, इन दोनों से इन्फ्लुएंस्ड है। फिर कहता है number of students influenced by all three, ध्यान दीजिएगा सभी तीन से, इज मल्टीपल ऑफ 10। ये मजेदार है यहां पर कि तीनों के तीनों से जो इन्फ्लुएंस्ड है बच्चे वो 10 के मल्टीपल्स में हैं, ठीक। फिर इसके बाद while number of students influenced by A only, यानी सिर्फ अरमान मलिक से जो इन्फ्लुएंस्ड है वो, टी ओनली यानी जो सिर्फ थारा भाई जोगिंदर से इन्फ्लुएंस्ड है वो, एंड डी ओनली यानी जो ध्रुव राठी से इन्फ्लुएंस्ड है वो, leaves remainder 1 2 3 respectively on dividing by 4।
आप देखिए, पढ़ तो लिया, छोटी छोटी चीजें मार्क भी कर ली जो मुझे लगा काम का, लेकिन उसके बाद भी मेरे को कुछ ना समझ में आया। आप ही की तरह बिल्कुल मैं भी, जी हाँ, सब एक जैसे होते हैं बच्चे। ऊपर वाले हमारे अंदर किसी के अंदर भी हार्डवेयर डिफेक्टिव नहीं है। हार्डवेयर डिफेक्टिव हो सकता है थोड़ा बहुत मेरे जैसा, जैसा मैं हमेशा कहता हूँ, दिखता साउथ इंडियन हूँ, हूँ हाँ नॉर्थ इंडियन, डिफेक्टिव पीस हूँ, लेकिन बाहर से सिर्फ ये वाला जो मामला है ना, ये ठीक है बाबू, ये सब ही के जैसे हाँ, बनाया भगवान ने वैसा मेरा भी बनाया। कुछ चंद डिफेक्टिव निकलते हैं, बाकी सब कुछ भगवान जो है बिल्कुल सही निकालता है। वहां क्वालिटी चेक बहुत तगड़ा है भाई, तो अपने इस पर विश्वास आपको भी करना है। अब जिस तरह से मुझे समझ में नहीं आया, आपको भी नहीं आया होगा, क्या करें, शक्ल देते हैं। जी हाँ, चेहरा सामने होता है तो काम करने का मन करता है, आप तो जानते हैं जी हमसे ज्यादा बेहतर। जी हाँ बच्चे, तो यहां पर क्या करें, यहां पर आपको पता है सेट थियरी कहीं ना कहीं यूज होने वाली है। जी हाँ, ऐसे क्वेश्चंस आपने किए होंगे, सेट लगता है तो आप कहेंगे पीएनसी में काहे लिए क्वेश्चन, अभी हम देखेंगे, ये मजेदार है, सेट भी लग रहा है, पीएनसी भी लग रहा है। और आपको तो पता है जेई को 18 क्वेश्चन में 36 चैप्टर कवर करने हैं। <laughs> तो बाबू आपको पता है एक क्वेश्चन एक से ज्यादा चैप्टर, परमानेंट शक्ल है जेई का, बहुत ज्यादा काम करते हैं इस पे। तो लीजिए जी, पहला सेट अरमान मलिक, दूसरा सेट थारा भाई जोगिंदर, तीसरा सेट जी हाँ ध्रुव राठी। ये सिचुएशन है। अब इसमें उसने जो जो कहा है उसको मार्क करते हैं। पहले तो वो कहता है कि भाई जो तीनों से इन्फ्लुएंस्ड हैं ऐसे बच्चे मान लिए एक्स हैं, बस वो क्या कह रहा है, x is the multiple of ten. देखो ऐसा उसने बोला है, यानी एक्स कुल मिला के कैसा है मेरे बच्चे, टेन के जैसा, यानी जीरो टेन ट्वेंटी ऐसे चलेगा, इजंट इट? यस। इसके बाद वो कहता है अरमान मलिक और थारा भाई जोगिंदर, इन दोनों से इन्फ्लुएंस्ड कुल मिला के कितने बच्चे बच्चे 80। तो यहां पर इन दोनों में जो कॉमन है वो 80 होना चाहिए। एक्स यहां है तो यहां 80 माइनस एक्स होना चाहिए डेफिनेटली। फिर कहता है कि भैया 90 जो है वो अरमान मलिक और ध्रुव राठी से इन्फ्लुएंस्ड है, यानी यहां इस वाले में कॉमन 90 है तो फिर ये 90 माइनस एक्स होना चाहिए ताकि इन दोनों का सम 90 हो जाए। और ऐसा ही वो कहता है कि भैया 100 इन्फ्लुएंस्ड है टी एंड डी दोनों से, यानी यहां पर आपके पास ये सम 100 होना चाहिए, तो ये एक्स है मेरे बच्चे, तो यहां 100 माइनस एक्स होगा।
जो जो कह रहा है उसको धीरे धीरे से शक्ल दे रहे हैं। और ये वो चीज़ें हैं बच्चे, आप में से सभी लोग ये कर सकते हैं। क्वेश्चन कितना ही गंदा क्यों ना हो, कितना ही खराब क्यों ना हो, कितना ही टफ क्यों ना हो, कितना ही कॉम्प्लिकेटेड क्यों ना हो, कितना ही अजीबो गरीब क्यों ना हो, उसमें छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो सबको आती हैं। आप बस उनको लिखना शुरू करें। मैंने वही लिखा। अब इसने एक और चीज बोली, क्या बोला उसको सुनिएगा कि भैया number of students influenced by A only, T only, D only leaves remainder 1 2 3 while dividing by 4। यानी वो कहता है जब खाली ए को, यानी इसमें, इसमें जो नंबर है बच्चे हैं वो बच्चे कैसे हैं, वो बच्चे ऐसे हैं कि उनका नंबर ऐसा है कि 4 से डिवाइड करने पर रिमाइंडर 1 देता है। अब यदि 4 से डिवाइड करने पर रिमाइंडर 1 देने वाले बच्चों की बात की जाए तो बाबू मेरे ये 4 अल्फा प्लस 1 जैसा नहीं होगा क्या? डेफिनेटली ये 4 अल्फा प्लस 1 जैसा होगा, होगा नहीं होगा? इसी तरह से यहां पे यदि थारा भाई जोगिंदर की बात की जाए तो आप सभी को पता है कि भाई यहां पर क्या हो जाएगा, टी ओनली में रिमाइंडर 2 मिलता है, यानी कहीं ना कहीं ये 4 बीटा प्लस 2 जैसा होगा। और यहां ध्रुव राठी जी जो हैं ये 4 गामा प्लस 3 जैसे होंगे। यही होगा ना, बिल्कुल यही होगा। सभी को एक छोटी छोटी चीजें पता होती है। अब मेरे बच्चे क्या करें, यहां इन सब का सम कर लिया जाए तो ये सम क्या बनता है जरा गौर से देखिएगा। 4 times of alpha plus beta plus gamma, 4 alpha 4 beta 4 gamma, फिर 1 2 3 मिलके बन गया जी 6। यस, यहां पे देखिए 100, 180 और 90 270 बन गया। यस, 270 बन गया। यस मेरे बच्चे, x वाली बात करें तो minus three x plus x मिलके माइनस ऑफ टू एक्स बन गया। ये टोटल का बिल्कुल जो है सम है। अब ये नंबर आप सबको पता है कि भाई टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं, 400, तो ये नंबर कितना होगा 400। ना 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 रे लाला, सारे के सारे बच्चे जो है इनसे, इनमें से किसी से इन्फ्लुएंस हो जरूरी नहीं है भाई, कुछ तो पढ़ने वाले भी हैं आप जैसे लोग। जी हाँ, इसका मतलब कुछ बच्चे ऐसे हो सकते हैं जो बाहर पढ़े हैं, इनमें से किसी से इन्फ्लुएंस्ड नहीं है। इसका मतलब ये जो है this should be less than equals to 400। ये मैक्सिमम सम की वैल्यू 400 हो सकती है, 400 से कम भी हो सकता है। ये सारा खेल यहां की यही चीज सबसे प्यारी है कि आपको ये इनइक्वालिटी यहां पर बनानी है। अब इसके बाद क्योंकि काफी लोग तो कहते हैं सर ये बाहर वाला दिया ही नहीं, अरे भाई नहीं दिया तो इसका मतलब ऐसा थोड़ी ना है कि नहीं है, हो सकता है। तब हमें क्या करना पड़ेगा, सम जो है वो मैक्सिमम 400 हो सकता है। अब मेरे बच्चे यहां से मुझे, मुझे जो इनइक्वलिटी मिल रही है वो देखिए, 4 alpha plus beta plus gamma, ये बन गया जी 276 minus of 2x less than equals to, यहां हो गया आपके 130 तो 126, 124, देखो आप, यस ये आ गया। इसको भी 2 से डिवाइड मारा मेरे बच्चे तो 2 times of alpha plus beta plus gamma जो है minus x less than equals to, ये बन गया 62। अब खेला x पर है, x के लिए क्या इंफॉर्मेशन दी है हमने, बगल में लिखी है कि x 10 का मल्टीपल है। ओ तो 10 का मल्टीपल क्या, 0 10 20, कब तक भैया 0 10 20 तो समझ में आता है, कब तक कितना मैक्सिमम लेके जा सकते हैं। तो वहां पर एक मजेदार चीज है, मजेदार चीज क्या कि बाबू यहां पर देखो, इस मैं इस पूरे डाटा से कह सकता हूं कि x should be less than equals to 80 and greater than equals to 0। हाँ भाई तीनों में कॉमन मिनिमम कितना हो सकता है, 0, कि एक भी कॉमन ना हो। मैक्सिमम कितना हो सकता है भाई, इन दोनों में मिला के कुल मिला के यहां 80 है, यही मैक्सिमम हो सकता है, इससे ज्यादा नहीं हो सकता। क्यों? आपको सर 90 भी तो है, 90 मेरे बच्चे यदि यहां देखें तो यहां 90, यहां थोड़े ना 90 है, यदि यही 90 हो जाएगा तो इधर तो माइनस टेन आ जाएगा। क्यों? क्योंकि यहां तो इन दोनों का मिला के टोटल 80 है, तो यही मैक्सिमम वैल्यू हो सकती है ना लाला। यस, यहां इसका मतलब ये भी गेम है, यानी x की कुल मिला के 9 वैल्यू हैं, 0 10 20 40 ऐसे करके 80 तक। जी हाँ, 10 का मल्टीपल बोला है। तो अब एक एक करके हम बात करते हैं मेरे बच्चे। जब यहां पर x 0 जा रहा है, जरा उस केस की बात कर लेते हैं, x 0, तो अब ये इक्वेशन, ये 0, ये गया आपके पास alpha plus beta plus gamma less than equals to कितना आ गया मेरे लाल, 31 आ गया। अब अल्फा बीटा गामा क्या है? यस, यही तो खेल है यहां कि alpha beta gamma whole numbers हैं बाबू। जीरो हो सकते हैं क्या? डेफिनेटली हो सकते हैं। नेगेटिव हो सकते हैं क्या? ना, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स से नेगेटिव तो कभी हो ही नहीं सकता है। इसका मतलब alpha beta gamma whole number है। अब आया समझ में कि सेट थ्योरी के आगे अब यहां से पी एंड सी आ गया, बेगर्स मेथड। आप सभी ज्ञानी लोगों ने पढ़ा हुआ है। जी हाँ, आप सबने ऐसा क्वेश्चन किया हुआ है लाल कि x plus y plus z यदि कभी आपको मान लीजिए ऐसे m दे दिया जाए तो इस इक्वेशन के number of non negative integral solutions, non negative integral solution यानी x y z whole numbers हो सकते हैं। आप सभी को इसका फॉर्मूला आपने रटा हुआ है क्या मेरे भाई कि m plus two C two होता है नहीं होता है? यही होता है ना।
अरे बाबू यही तो होता है। और इसको डायरेक्टली भी ऐसे भी याद किया हुआ है काफी लोगों ने आर के टर्म्स में कि x one plus x two से लेके एक्स आर है और यहाँ m है तो m plus r minus one C r minus one होता है। बेगर्स मेथड का फॉर्मूला कि m आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट को आर लोगों में बांटना है तो किसी को भी कितना भी दे सकते हैं, तो कितने तरीके से आपको पता है m plus r minus one C r minus one होता है। जी हाँ, लेकिन अब आपको यहाँ पे इस केस में इनइक्वालिटी हो जाती है तो वो ज्ञान भी होगा कि x plus y plus z less than equals to m हो जाए इक्वल टू की जगह, तब क्या करते हैं? जी हाँ, एक डमी बैगर हाँ यहां पर डाल देते हैं कि पहले ऑब्जेक्ट्स को कितने लोगों में बांट रहे थे, एक्स वाई और जेड में। अब शर्मा जी भी आ गए हैं बीच में, एक्स वाई जेड के साथ साथ शर्मा जी भी जो हैं वो भी आ जाएंगे। चार लोगों में बांटना है। आप सबको पता है इस इनइक्वालिटी का सोल्यूशन इस इक्वेशन के सोल्यूशन के बराबर होता है, ये सब ने किया हुआ है। रिकॉल हो गया, देखो रिवीजन हो गया बढ़िया से। अब यहां पर ये होता है तो इसको मतलब यहां इस इनइक्वालिटी का सोल्यूशन ऐसे ही निकल के आएगा लाला, यहां तीन है एक और ऐड कर देंगे और ये फॉर्मूला लगाएंगे तो ये जो आएगा ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा thirty one plus three C three. जी हाँ भाई, जब एक और ऐड करेंगे चार हो जाएंगे ना बेटा, यहाँ पर जैसे आर है तो ऐसे चार हो जाएंगे थर्टी वन को, ये आपके पास आ गया thirty one C thirty one plus three C three. फिर बच्चे x is equals to ten ले लेते हैं। अब x इक्वल्स टू टेन लेंगे तो ये टेन हो गया, और ये टेन हुआ तो देखो यहाँ सेवेंटी टू बाई टू आपके पास ये कितना हो गया, हाँ सिक्सटी। हाँ देखो कि भाई ये आपके पास alpha plus beta plus gamma less than equals to seventy two by two से आपके पास थर्टी सिक्स आ गया। यही फॉर्मूला यहां लगाएंगे तो ये हो जाएगा thirty six plus three C three यहां। जी हाँ, और फिर अगला x is equals to twenty लेते हैं मेरे लाल, तो यही alpha plus beta plus gamma less than equals to forty one हो जाएगा, क्योंकि जैसे ही आपने इसको ट्वेंटी लिया एटी टू हो गया, फोर्टी वन हो गया, टू से डिवाइड करने पर हमारे पास जो नंबर ऑफ वैल्यूज आ गई वो आ गया forty one plus three C three. यही चलता रहेगा कहां तक, जरा गौर से देखिएगा। जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं फाइव के डिफरेंस वाली एपी है, thirty one, thirty six, forty one, forty six, यही चलेगा। ओके, यानी ऐसे आपके पास कुल मिला के आठ टर्म आ जाएंगे। तो लास्ट में x is equals to eighty के लिए क्या आएगा देख लेते हैं। जैसे ही मेरे बच्चे 80 ऐड किया तो ये आपके पास क्या हो गया 142, 142 बाई टू, जी हाँ 71 होगा नहीं होगा, यस 142 बाई टू, क्योंकि जैसे ही आपने यहाँ 80 ऐड किया 142 बाई टू किया तो आपके पास कितना हो गया 71, तो यहाँ आपके पास आ गया लास्ट में 71 प्लस थ्री सी थ्री। ये सबका सम।
जी हाँ, ये टोटल संभावनाएं हैं मेरे लाल कि भैया वो जो कह रहे हैं कि भाई कुल मिला के then number of possible combination of influences, possible combination of influences का मतलब क्या हो गया कि भैया एक्स अल्फा बीटा गामा की सारी की सारी संभावनाएं जो हैं उनको ऐड करने से कितने कॉम्बिनेशंस बनेंगे। तो भैया ये एक्स अल्फा बीटा गामा से जो कॉम्बिनेशन आ रहे हैं वो ये आ रहे हैं, इनका सम। अब इनका सम मेरे बच्चे यदि हम देखें तो ये सीरीज क्या बन गई, मैं अलग से लिख लेता हूं। पहला बना थर्टी फोर सी थ्री, दूसरा बना थर्टी नाइन सी थ्री, तीसरा बना इसी तरह से थर्टी नाइन है ये, है ना, थर्टी नाइन सी थ्री, फिर फाइव ऐड किया तो फोर्टी फोर सी थ्री से कहाँ तक चलेंगे बच्चे, ये आपके पास सेवेंटी फोर सी थ्री तक जाएंगे। ये हमारा फाइनल आंसर है। ऐसा कोई ऑप्शन है क्या, चेक कर लेते हैं। जी हाँ, ये सिग्मा की फॉर्म में लिखा मेरे बच्चे। तो देखो यहाँ पे वही वो फाइव कॉमन डिफरेंस वाली एपी लिख ली, r is equals to one के लिए थर्टी फोर मिल रहा है देखो आप, और फिर r इक्वल्स टू टू के लिए थर्टी नाइन मिल जाएगा, और लास्ट में r इक्वल्स टू नाइन के लिए फोर्टी फाइव और ट्वेंटी नाइन सेवेंटी फोर ये मिल गया जी। तो मेरे हिसाब से तो पहला ही आंसर आ गया, पहला ही आ गया बिल्कुल। तो देखिए क्या ब्यूटी थी क्वेश्चन में कि उसने सेट थ्योरी का बढ़िया से यूज किया, और ये ह्यूमर तो है ही सही, थारा मारा भाई जोगिंदर और फला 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 फला, जी हाँ। और साथ ही साथ यहाँ पे देखिए उसने ये जो नंबर्स हैं इनमें अल्फा बीटा गामा एक्स का कितना ब्यूटीफुली यूज किया है कि भैया remainder one, remainder two, remainder three, ये बेसिक छोटे छोटे से कॉमन सेंस भी आपके पास है या नहीं है। आप jee advanced देने आए हैं तो ये चीजें आपको आती है नहीं आती है। पर एक्स को भी उसने ऐसे प्लेन नहीं छोड़ा कि multiple of ten, multiple of ten के केसेस बन गए, फिर उसमें भी ये चीज आपको पकड़नी पड़ेगी कि एक्स की मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती है। जी हाँ, इस डाटा के हिसाब से मिनिमम जीरो मैक्सिमम अस्सी हो सकता है, ये हमें पकड़ना था। फिर हमारे पास ये इनइक्वालिटीज बनी, ये सम हमें लेस देन इक्वल्स टू फोर हंड्रेड करना था। फिर इनइक्वालिटीज बनी, इनका सोल्यूशन, जी हाँ, पी एंड सी का बेगर्स मेथड, आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट्स का डिस्ट्रीब्यूशन जिसे आप कहते हैं, जी हाँ, वो लग गया बढ़िया से। फिर यहां पर फाइनल आंसर आया ये। अब इसने जो ऑप्शन दिए ये कि ये भी संभव है क्या, बाबू देख लेते हैं। ये minus thirty four C four कर रहा है, तो जरा एक चीज यहां पे देखते हैं, जरा गौर से देखिएगा जो मैं आपको दिखा रहा हूं मेरे बच्चे। यदि मैं यहां पर plus thirty four C four और minus thirty four C four कर दूं तो ऐसा करने से ये दोनों भाई मिलके क्या बन जाएंगे, पास्कल्स फॉर्मूला आपको पता है, जी हाँ, N C R plus N C R minus one will be N plus one C R. जी हाँ, तो ये आपके पास N C R plus N C R minus R plus one, तो आपके पास ये क्या हो गया N plus one C R, तो ये बन जाएगा थर्टी फाइव सी फोर। अब लेकिन ये मिलके आपस में अब आपको लग रहा होगा कि ये ऐड होते जाएंगे, भाई ने यही खेला किया हुआ है, ऐड होते जाएंगे ये सोचकर आप इसको आंसर कर सकते हैं। ये ऐड नहीं होगा, क्यों भाई? यहाँ 39 है, यहाँ 35 है, ये तो हाँ अलग अलग हैं, ये कंसेक्यूटिव जरूर हैं लेकिन ये अलग अलग है। जिस तरह से इसको सॉल्व करने के लिए ये किया गया, इसके लिए ऐसा ही कुछ होगा डेफिनेटली, यानी ये पूरा का पूरा सॉल्व नहीं होने वाला है, यानी ये आंसर नहीं आएगा और ये नहीं आएगा तो आप देखो यही सारे ऑप्शन यहां बनाए हुए हैं भाई ने, कैसे बनाए हुए हैं जरा गौर से देखो कि भैया 34 C4 को उसने ये लिख दिया, देखो आप, हाँ यार ये तो हमें पता है, ये तो होता है, अभी ऊपर यही तो लिखा है, हाँ इसका मतलब ये नहीं है तो ये वाला भी नहीं है, और इसको ऐसे लिखा है, इसको लिख दिया भाई 78 C4 और 78 C3 मिला के ये, और ऐसे इसको लिख दिया तो ये और ये भी सेम है, यानी ये नहीं है तो ये भी नहीं है। आंसर हो गया जी ए। ए वन क्वेश्चन था, आंसर भी ए है। हाँ नहीं जी, आप देखो कितना प्यारे से यहाँ बहुत बढ़िया से इस क्वेश्चन को फ्रेम किया गया, क्या क्या चीज़ें यूज़ कर ली। यही जेई भी करता है मेरे बच्चे, वहाँ पर यही होता है कि एक ही क्वेश्चन में मल्टीपल कॉन्सेप्ट यूज़ हो रहे होते हैं, और यही चीज़ जो है वो उस एग्ज़ाम को अलग बना देती है। और यही चीज़ वो है जिसके लिए मैं कहता हूं कि देखो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के अलावा यहाँ पर एक सब्जेक्ट चलता है, वो है आपका मेंटल टेम्परामेंट, और वो तीनों सब्जेक्ट पे बहुत ज़्यादा भारी है। आपको तीनों सब्जेक्ट भर भर के आते हैं लेकिन उनकी एप्लीकेशंस नहीं आती है, आप एप्लीकेशन नहीं कर पाते, आपको प्रॉब्लम होती है गए जी काम से। लेकिन यदि आपकी सब्जेक्ट नॉलेज उतनी डीप नहीं है लेकिन जितना आता है उसे बखूबी अंजाम आप दे सकते हैं, तो फिर आप इस एग्जाम को आसानी से क्रैक कर लेंगे। यही तो है, देखो ना बेसिक चीजें हैं जो मैं समझता हूं कि आप सबको आती थी छोटी छोटी, लेकिन ये भी यकीनन कह सकता हूं कि मैक्सिमम बच्चा इस क्वेश्चन को फर्स्ट गो में सॉल्व नहीं कर पाया था। यानी आपको जो आता है आप उसे यूज नहीं कर पाते, उसकी एप्लीकेशन नहीं कर पाते। फिर मैंने यहां से आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग आर्ट भी बताया, देखो आप, मैंने कुछ नहीं किया था, मैं भी ब्लैंक था आपकी तरह से। वो अलग बात है बच्चे की क्वेश्चन मैंने फ्रेम किया था मुझे पता था, लेकिन आप सोचिए ना, मैं एक बिल्कुल आपकी तरह बनकर इस क्वेश्चन को जब पढ़ा तो मुझे भी पढ़ने में समझ में नहीं आया। फिर मैंने आपको समझा कि देखो जो छोटी छोटी चीजें आपको पता है, आपको ऐसे क्वेश्चन सेट थ्योरी पता है, वेन डायग्राम पता है, आप मार्क करो ना यार। फिर छोटी छोटी चीजें कि भाई फोर से डिवाइड करने पर रिमाइंडर वन तो ये नंबर कैसा होता है, रिमाइंडर टू तो ये नंबर कैसा होता है, रिमाइंडर थ्री वाला नंबर कैसा होता है, वो हमने एज्यूम किए। फिर अपने आप ही धीरे धीरे आगे बढ़े तो क्वेश्चन खुद ब खुद सॉल्व होना शुरू हो गया। आगे बढ़ते हैं बच्चे, अगला <coughs> अगला क्वेश्चन, ये भी मैंने अभी कुछ समय ही पहले हाँ फ्रेम किया था।
और इसे भी मैं एक जगह पहले डिस्कस कर चुका हूं, लेकिन फिर वही कि आप सबके साथ कुछ अच्छी चीज़ें डिस्कस करने का मन था, तो जो करंट में अच्छी बनाई है अभी उनको लेकर आना मेरे लिए लाजमी था। क्वेश्चन क्या है? Words are formed using all letters of the word sneakers. Common word है, आप सभी जानते हैं। Among these words, if word contain three consecutive letters as sine or sec, trigonometric equations sin square x is equals to k or sec square x is equals to k formed respectively, considering equation different for different words. If k is from this to this and x belongs to this, then largest digit in sum of number of solutions, यानी जितनी इक्वेशन बनेगी उन सबके जितने इतने सोल्यूशन है, सॉल्यूशंस के नंबर को ऐड कर दिया। जैसे पहली इक्वेशन के पांच है, दूसरी के दस हैं, तीसरी के पांच है, ऐसे हैं, तो इन सब के नंबर को ऐड करने से जो फाइनल नंबर मिलेगा उस सम की सबसे बड़ी डिजिट बतानी है हमें। ठीक, इंटीजर टाइप क्वेश्चन जो हमें देखने को मिलता है वैसा है बच्चे। अब देखिए फिर क्रिएटिविटी आपको दिखेगी। जैसा मैंने कहा कि एग्जाम क्रिएटिविटी का एग्जाम है मेरे बच्चे, आपको हर क्वेश्चन जो है कुछ अलग अंदाज में फ्रेम करके दिया जाएगा। वैसा यहां भी है, कुछ नई चीज फ्रेम की देखो उसने। वो कहता है कि स्नीकर्स जो वर्ड है इसके सारे लेटर्स को रियर आप अरेंज करते हैं और अरेंज करने के बाद में आप उन वर्ड्स को पकड़ते हैं जिनमें साइन नजर आ रहा है या जिनमें सेक नजर आ रहा है। फिर कहता है हर वो वर्ड जिसमें साइन नजर आ रहा है उस वर्ड के करस्पॉन्डिंग एक इक्वेशन बनानी है sine square x is equals to k. और वो कह रहा है हर वर्ड के लिए अलग इक्वेशन बनेगी। मान लो एक वर्ड पहले कोई बना उसके लिए अलग बनी, दूसरा बना जिसमें साइन फिर नजर आया, फिर दूसरे की बनेगी, तीसरा एक और वर्ड दिखा जिसमें साइन नजर आया उसके लिए भी इक्वेशन बनेगी। यानी हर वो वर्ड जिसमें साइन नजर आ रहा है उसके लिए एक इक्वेशन बनानी है sine square x is equals to k. और इसी तरह से कह रहा है कि यदि वर्ड में साइन नहीं सेक नजर आता है तो आपको corresponding equation sec square x बनानी है। और कहता है हर वर्ड के लिए अलग बनानी है। इसका मतलब अब sine square x is equals to k ये इक्वेशन कितनी बनेंगी? जितने वर्ड्स में साइन आएगा। हाँ, यानी ऐसे कितने वर्ड्स होंगे जिनमें साइन नजर आएगा वो काउंट कर लें, हर वर्ड के लिए एक equation sine square x is equals to k बन जाएगा। फिर ऐसे कितने वर्ड होंगे जिसमें सेक नजर आ रहा है, हर वर्ड के लिए एक equation sec square x is equals to k बन जाएगी। और फिर हम sine square x equals to k और sec square x is equals to k के सोल्यूशन निकाल लेंगे।
ठीक है, अब देखिए इसमें दो सेगमेंट हैं। पहला सेगमेंट तो मैं ये सॉल्व करता हूं कि यार ये sine square x is equals to k, इस इक्वेशन के सोल्यूशन कितने होंगे, फिर देखेंगे इक्वेशन कितनी बार बनेगी, लेकिन एक इक्वेशन के कितने सोल्यूशन होंगे ये तो निकाल लेते हैं। सोल्यूशन हमें कहां निकालना है, x की वैल्यू तो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में दी है, लेकिन k में खेला किया हुआ है। वो कह, कहता है k आप जीरो से लेके नाइन तक कोई भी होल नंबर ले सकते हैं। ओके मेरे बच्चे, इसका मतलब k मुझे यहां से उठाना है, k यहां से उठाना है तो मुझे पहली पॉसिबिलिटी k की क्या नजर आ रही है, जीरो। हाँ, इक्वेशन बन गई sine square x is equals to zero. अब sine square x is equals to zero minus pi by two से पाई बाई टू में कितनी बार हो रहा है लाला, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में साइन तो जीरो सिर्फ जीरो पे होता है। ओ यानी एक सोल्यूशन आएगा, sine square x is equals to zero का एक सोल्यूशन आएगा। फिर मेरे बच्चे sine square x is equals to k में k की वैल्यू वन ले लेते हैं, k यहां से उठाया जा सकता है, k को वन लिया। अब sine square x is equals to one यानी sine x is equals to plus minus one. किस इंटरवल में? इस इंटरवल में तो मुझे पता है माइनस पाई बाई टू पे माइनस वन होता है, पाई बाई टू पे वन होता है। इसका मतलब sine square x is equals to one के दो सोल्यूशन आ गए इस इंटरवल में। यस मेरे लाल, दो सोल्यूशन आ गए इसके। अब बात आती है sine square x is equals to k में k की वैल्यू कुछ और दें यहां से, तो देखो अब k का वैल्यू आप कुछ और दे ही नहीं सकते हैं। क्यों? औकात ध्यान रखनी है। जैसे हमें अपनी खुद की औकात ध्यान रखनी होती है, हमें फंक्शन की औकात भी ध्यान रखनी होती है। हमें पता है यदि k में टू दूंगा, थ्री दूंगा, फोर दूंगा, साइन स्क्वायर एक्स की औकात के बाहर आ गया, उसकी औकात तो जीरो से वन के बीच में है ना भाई। हाँ, यानी k की वैल्यू इसके अलावा कुछ और नहीं दी जा सकती। यानी जब जब sine square x is equals to k ये इक्वेशन बनेगी, इस इक्वेशन के कितने सोल्यूशन आएंगे? एक और दो मिलके तीन आएंगे। Sine square x is equals to k का निपटारा हो गया। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं किसकी? जी हाँ, साइन स्क्वायर एक्स, सॉरी अब बात करेंगे sec square x is equals to k, इस इक्वेशन की। अब sec square x is equals to k में भी x minus pi by two से पाई बाई टू चल रहा है, k यहां से उठाया जा रहा है। अब फिर मैं k की वैल्यू रखना शुरू करता हूं। क्या मैं k को जीरो दे सकता हूं? ना, k जीरो सेक स्क्वायर की औकात में ही नहीं है। सेक स्क्वायर की तो मिनिमम वैल्यू वन होती है, जी हाँ, वो कभी भी वन से कम नहीं होगा, यानी k को जीरो नहीं ले सकते। तो फिर k को क्या लेंगे मेरे बच्चे? k की पहली वैल्यू ली वन ले सकते हैं। फिर k का वैल्यू टू ले सकते हैं, डेफिनेटली ले सकते हैं, टू भी ले सकते हैं, थ्री भी ले सकते हैं, फोर भी ले सकते हैं, नाइन भी ले सकते हैं। क्यों? सेक स्क्वायर एक्स की तो हाँ यदि बात करें range greater than equals to one होती है, वन से लेके इन्फिनिटी सारी वैल्यू लेता है मेरे भाई पॉजिटिव में।
है नहीं? यस तो इसका मतलब आप के को one two three four five six seven eight nine सब दे सकते हैं। अब मैं sec square x is equals to one के सोल्यूशन कितने हैं वो लिखता हूं। भाई साहब इस इंटरवल में सेक वन जो है वो एक ही जगह होगा जीरो पर, हाँ, यानी sec square x is equals to one का एक ही सोल्यूशन आएगा। फिर sec square x is equals to two के number of solution, sec square x यदि टू हो जाता है ना मेरे लाल, तो आप सभी जानते हैं sec square x is equals to two, यानी सेक एक्स जो है वो प्लस माइनस रूट टू। लेकिन मुझे पता है हमारा जो एक्स दिया है वो फोर्थ और फर्स्ट क्वाड्रेंट का एंगल है, सेक नेगेटिव नहीं होता। ओ, यानी यहां पर आप सबको एक चीज समझ में आनी चाहिए, क्या क्या समझ में आना चाहिए? जी हाँ, यहां पर हमें पता है कि माइनस रूट टू तो हो ही नहीं सकता बिकॉज ऑफ पहले और चौथे क्वाड्रेंट में सेक नेगेटिव नहीं होता। यस, इसका मतलब यहां पे यदि हम देखें तो सेक स्क्वायर एक्स सिर्फ क्या हो सकता है, रूट टू, तो सेक एक्स सिर्फ रूट टू हो रहा है। अब sec x root two minus pi by two से पाई बाय टू में कितनी बार हो रहा है बाबू? दो बार होगा। फर्स्ट क्वाड्रेंट में भी सेक जो है वन से इंफिनिटी सारी वैल्यू लेता है और फोर्थ में भी वन से इंफिनिटी सारी वैल्यू लेता है, यानी एक रूट टू फर्स्ट क्वाड्रेंट में बनेगा और एक बार रूट टू फोर्थ में बनेगा, यानी माइनस पाई बाय टू से जीरो में भी एक सोल्यूशन आएगा, जीरो से पाई बाय टू में भी एक सोल्यूशन आएगा, यानी दो सोल्यूशन, यानी sec square x is equals to two के दो सोल्यूशन। और यही प्रोसेस आगे की सारी वैल्यूज के लिए, सबके लिए दो दो, इसके लिए भी दो, इसके लिए भी दो, इसके लिए भी दो, कुल मिला के कितने सोल्यूशन हो गए भाई? यदि हम यहां देखें तो आप देखिए एक से लेके नौ में आप देखें तो पहले वाले में एक सोल्यूशन मिल रहा है, बाकी सब जगह दो मिल रहे हैं, तो कुल मिला के sec square x is equals to k के सत्रह सोल्यूशन हो जाएंगे, सेवनटीन। अभी तो हमने sine square x is equals to k के नंबर ऑफ सोल्यूशन कितने होंगे, sec square x is equals to k के नंबर ऑफ सोल्यूशन कितने होंगे, ये निकाला है। अब क्योंकि उसने क्या बोला है, जितने वर्ड में साइन एक्स नजर आएगा उतनी equation sine square x is equals to k की बनेगी, उतनी ही बार, हर वर्ड के लिए अलग। जितने वर्ड में सेक नजर आएगा हर वर्ड के लिए sec square x is equals to k की एक इक्वेशन बनेगी। तो अब सबसे पहले देखते हैं ऐसे कितने वर्ड हैं जिनमें साइन नजर आ रहा है। अब ये कैसे निकालेंगे लाला? जी हाँ, यहां पीएनसी लग गया। यहां पीएनसी कैसे लगा कि भाई देखो मेरे पास यहां पर जब मैं साइन ले यानी साइन चाह रहा हूं तो मैंने एक एस आई और एन एक साथ ले लिए और इनको बांध दिया, ये मुझे अब एक साथ चाहिए। जी हाँ, एक साथ चाहिए, इनको बांध दिया। बाकी बचे मेरे पास कौन कौन से लेटर्स? मेरे बच्चे सी बचा, के बचा, ई बचा, आर बचा, एस बचा, यही बचा। तो कुल मिला के पांच ये एक ये, कितने इफेक्टिव ऑब्जेक्ट हो गए? छह। छह, हाँ, छह ऑब्जेक्ट का जब हम अरेंजमेंट करेंगे तो कितने मेथड से होगा? सिक्स फैक्टोरियल। जी हाँ, और जिन तीन को बांधा है उनका अरेंजमेंट कितना? थ्री फैक्टोरियल। ये मत कर देना लाला, क्यों? मुझे साइन चाहिए। जी हाँ, साइन चाहिए, ये नहीं चाहिए। यस, साइन चाहिए ना, तो यदि साइन चाहिए तो एस आई एन चाहिए, एस एन आई नहीं चाहिए भाई, ये नहीं चाहिए मुझे। यानी इन तीनों को तो अरेंज करने का मेरे पास चॉइस नहीं है, ये तीनों इसी फॉर्मेट में बनेंगे, एस आई एन के फॉर्मेट में बांधे जाएंगे, यानी इनका अरेंजमेंट एक ही। यानी कितने लेटर हैं, कितने वर्ड हो गए जिनमें साइन नजर आएगा, सिक्स फैक्टोरियल यानी सेवन ट्वेंटी। ओके, यानी कितनी इक्वेशन बनेगी sine square x is equals to k की, सेवन ट्वेंटी, क्योंकि हर वर्ड के लिए एक इक्वेशन बनाने की बात कर रहा है भाई। ओ, यानी <coughs> sine square x is equals to k के टोटल सोल्यूशन कितने हो जाएंगे, सेवन ट्वेंटी इंटू थ्री। रीजन भैया कुल मिला के सात सौ बीस वर्ड बन रहे हैं जिनमें साइन है, हर वर्ड के लिए एक इक्वेशन बन रही है, हर हर इक्वेशन के तीन सोल्यूशन हैं, तो टोटल सोल्यूशन कितने हो गए, सेवन ट्वेंटी इंटू थ्री। यस, फिर बात करते हैं किसकी, सेक की। सेम मेथड, सेक में क्या करेंगे, एस ई और सी को इसी फॉर्मेट में बांध देंगे। बचेगा कौन कौन सा, आई बचेगा, एन बचेगा, आर बचेगा, एस बचेगा और के बचेगा। वापस हमारे पास ये पांच और ये एक छह, यानी सिक्स फैक्टोरियल ऐसे वर्ड होंगे जिनमें सेक नजर आएगा, और हर वर्ड जिसमें सेक नजर आ रहा है उसके लिए एक बार आपको sec square x equals to k की इक्वेशन बनानी है। यानी कुल कितनी इक्वेशन बन जाएगी, सेवन ट्वेंटी, और हर ऐसी इक्वेशन के कितने सोल्यूशन आ रहे हैं, सेवनटीन, यानी सेक वाले केस में सोल्यूशन कितने आएंगे, सेवन ट्वेंटी इंटू सेवनटीन। ओ मतलब साफ है, टोटल सोल्यूशन कितना हो गया मेरे बच्चे, सेवन ट्वेंटी, थ्री प्लस सेवनटीन यानी ट्वेंटी। ओके, तो one four four zero zero इतने नंबर ऑफ सोल्यूशन आएंगे। अब उसने क्या पूछा है, टोटल नंबर ऑफ सोल्यूशन जितने भी हैं उनमें लार्जेस्ट डिजिट क्या है, तो लार्जेस्ट डिजिट मेरे बच्चे फोर है, तो आंसर चार आ गया। पीएनसी तो हुआ ही सही, एक क्रिएटिविटी अलग तरह की। जी हाँ, पीएनसी में ये अरेंजमेंट फॉर्मेशन वर्ड का ये यहाँ यूज हुआ, साथ ही साथ ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन, और वो भी बड़े अन-, अलग अंदाज में कि इस इंटरवल में के को भी आप अलग अलग वैल्यू दे सकते हो। तो कितना प्यारा छोटे छोटे से कॉन्सेप्ट पे हाँ मिलाकर कितना बढ़िया क्वेश्चन बन गया। अब इसमें कई लोगों के दिमाग में एक बात आ रही है कि सर उन वर्ड्स का क्या होगा जिनमें साइन भी होगा सेक भी होगा।
क्या कोई ऐसा वर्ड होगा जिसमें साइन और सेक दोनों हो? बिल्कुल भरे पड़े हैं ऐसे वर्ड जिनमें साइन और सेक होगा। लेकिन मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्या मुझे उनको अलग से निकालना पड़ेगा? देखो आपके दिमाग में क्या आ रही है कि सर ऐसे वर्ड जिनमें साइन भी है और सेक भी है वो इसमें भी आ गए, इसमें भी आ, यानी उन वर्ड्स की काउंटिंग दो बार हो गई, जबकि हमें एक बार काउंट करना था। ना ना ना, यहाँ वर्ड की काउंटिंग ही नहीं करनी है। यहाँ क्या कह रहा है, हर वो वर्ड जिसमें साइन दिख रहा है एक इक्वेशन बनेगी sine square x is equals to k. हर वो वर्ड जिसमें सेक दिख रहा है उसकी भी एक इक्वेशन बनेगी sec square x is equals to k. मान लो ऐसा कोई वर्ड है जिसमें साइन भी और सेक भी है, मैं लिख के बताता हूं बच्चे, एस आई एन ये भी है और एस ई सी ये भी है, और अब कौन सा बचा है, एस आई एन ये हो गया, एस ई सी ये हो गया, के और आर बचे हैं, के आर। ये वो वर्ड है, एक एक वर्ड है, ऐसे बहुत सारे वर्ड होंगे। ये वो वर्ड है जिसमें साइन भी है सेक भी है। वो क्या कह रहा है, वो आप, वो ये आपका यहां भी काउंट हुआ, यहां भी काउंट हुआ, आपके दिमाग में ये आ रहा है मेरे बच्चे यहां मैंने लेकिन साइन वाली इक्वेशन बनाई, सेक वाली नहीं बनाई। यहां मैंने सेक वाली बनाई, साइन वाली नहीं बनाई। मुझे क्या क्या कहा गया है, यदि किसी वर्ड में साइन दिख रहा है तो आपको sine square x is equals to k equation बनानी है हर वर्ड के लिए अलग। किसी वर्ड में सेक दिख रहा है तो sec square equals to k आपको इक्वेशन बनानी है हर वर्ड के लिए अलग। तो जब मैं ऐसा वर्ड देखूंगा तो भाई इस वर्ड के लिए दो इक्वेशन बनेगी ना, sine square x is equals to k बनेगी इसकी वजह से, और sec square x is equals to k बनेगी इसकी वजह से। हाँ, यानी ऐसे वर्ड से दो इक्वेशन बनेगी तो दोनों ही तो काउंट किया हमने, यहां भी की यहां भी की, दोनों जगह काउंट करना था, मजबूरी थी हमारी। माइनस मत कर देना, खेला हो जाएगा हमारे साथ। जी हाँ, तो ये है, ये फिर एक बढ़िया क्वेश्चन हमारे सामने आया था। अगला क्वेश्चन, जी हाँ, ये पिछले साल ही आया है, jee advanced 2023 का क्वेश्चन है बच्चे, और ये भी एक बेहतरीन क्वेश्चन है। अब देखो मैं आपको दो क्वेश्चन ऐसे कर रहा हूँ जिसमें पीएनसी के साथ कुछ और चीज़ें चल रही हैं, mixing of chapter, blending of chapters या कॉन्सेप्ट्स जैसा आप कहते हैं वो है। अब मैं आपको लग रहा होगा सर जबरदस्ती करवा रहे हैं ऐसा। अब आप देखो मैं आपको 2023 का ही क्वेश्चन लेके बता रहा हूँ, वही मिक्सिंग है। हमने एक जगह सेट थियरी का और पीएनसी का मिक्सिंग किया, एक जगह हमने ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन और पीएनसी का मिक्सिंग किया। इस भाई ने क्या किया, मैट्रिसेस और पीएनसी का मिक्सिंग किया। मिक्सिंग आएगी, उससे आप बच नहीं सकते हैं। ब्लेंडिंग तो होगी कॉन्सेप्ट और चैप्टर्स की, और आपको उसकी तैयारी क्वेश्चंस के थ्रू ऐसे ही करनी पड़ेगी, ऐसे क्वेश्चन को छोड़ने से काम नहीं बनेगा। हाँ जी बच्चे, इसको कोशिश करते हैं। क्या है वो कहता है आर एक सेट है जिसमें इस तरह की सारी मैट्रिसेस हैं, जहां पे जो चार अननोन है ए बी सी डी, ये अननोन इस वाले सेट से उठाए जा रहे हैं।
ठीक है। Then the number of invertible matrices in R, कि सेट में ऐसी कितनी मैट्रिसेस हैं जो इन्वर्टिबल है। अब यहां पहली नॉलेज, कोई मैट्रिक्स ए इन्वर्टिबल कब होती है? जब उसका डिटर्मिनेंट नॉन जीरो हो, यानी मैट्रिक्स नॉन सिंगुलर हो। यानी हमें देखनी है कि हम जब ए बी सी डी यहां से उठा के मैट्रिसेस बना रहे हैं तो उन मैट्रिसेस में से कितनी मैट्रिसेस हैं जिनकी इन्वर्टिबल होने की गारंटी है, यानी जिनका मॉड नॉन जीरो है। अब नॉन जीरो निकालना यहाँ आसान है, देखते हैं। पहले तो पहले तो हम यहाँ पे ये समझ गए कि ये तो हमें चाहिए ही चाहिए, ये चाहिए तो बाबू हम यहाँ से इस मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट निकाल लेते हैं। मान लो ये मैट्रिक्स ए है तो मॉड ए आपके पास क्या आ रहा है वो सबको निकालना आता है, सीधे निकाल देते हैं। ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, ये आपके पास फाइव बी सी आ गया। क्या आ गया मेरे बच्चे? फाइव बी सी। पर आप देखें ये ज़ीरो हो गया, ये आपके पास आ गया फाइव ए डी और ये ज़ीरो हो गया माइनस फाइव ए डी, यानी एक तरह से five times of B C minus A D आ गया। बड़ा प्यारा सा अरेंजमेंट किया हुआ उसने, देखो आप, आपको जैसे लगता है वैसे आप, हाँ देखो यहाँ इस वाले रो में दो एलिमेंट जीरो है तो इसके रेस्पेक्ट में एक्सपांशन करेंगे तो ये आएगा A D minus B C, five into A D minus B C, expansion कर दें आप, ये आ गया। अब इसका मतलब ये मुझे नॉन जीरो चाहिए। अब ये नॉन जीरो भाई साहब तो इनफाइनाइट पॉसिबिलिटीज हो जाएंगी। तो हम क्या करेंगे, इसकी कॉम्प्लीमेंट अप्रोच लगाएंगे लाला। और आप सबको पता है कि पी एंड सी प्रोबेबिलिटी में भर भर के ऐसे क्वेश्चन होते हैं जहां रूटीन अप्रोच लेंदी होती है, लेकिन हम कॉम्प्लीमेंट अप्रोच से जाएं तो क्वेश्चन आसानी से बखूबी हो जाता है। तो वैसा ही कुछ यहाँ भी है। हम क्या करेंगे, पहले तो टोटल नंबर ऑफ मैट्रिसेस निकाल लेंगे जो बनाई जा सकती है। आप इस सेट में काउंटिंग करें, one two three four five six seven eight, आठ एलिमेंट्स हैं और ए बी सी डी आप यहां से उठा रहे हैं। इस पूरी मैट्रिक्स में चार अननोन है ए बी सी डी। यदि मैं ए के लिए चॉइस देखूं तो मेरे पास कितनी है, आठ। बी के लिए चॉइस देखूं तो भाई साहब बी के लिए भी आठ, सी के लिए भी आठ और डी के लिए भी आठ। ए बी सी डी उसने ऐसा तो कहा नहीं है कि डिस्टिंक्ट है, तो चा, चारों के चारों थर्टीन के इक्वल हो सकते हैं, चारों के चारों जीरो के इक्वल हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। तो ए के लिए आठ चॉइस, बी के लिए आठ चॉइस, सी के लिए आठ चॉइस और डी के लिए आठ चॉइस। ये हमारा eight to the power four total number of matrices होंगी। अब इनमें से वो वाली मैट्रिसेस माइनस करेंगे जिनमें ये वैल्यू जीरो आ जाती है, यानी जो मैट्रिसेस इन्वर्टिबल नहीं है।
ठीक, डिटर्मिनेंट जीरो वाली। अब डिटर्मिनेंट जीरो को जरा गौर से देखिएगा। यहां यदि आप कलेक्शन देखेंगे मेरे बच्चे, मेरे बच्चे इस नंबर को छोड़ के बाकी सारे प्राइम नंबर है, बड़ा प्यारा कॉम्बिनेशन है। देखो आप जीरो को छोड़ दें तो बाकी सारे प्राइम नंबर हैं। ओ है या नहीं है? अब आप सोचो प्राइम नंबर में क्या BC माइनस AD को जीरो करना संभव है इस जीरो की हेल्प के बिना? मान लो आपने यहां पर बी और सी को आपने एक को थ्री एक को फाइव लिया, तो क्या AD 15 बन सकता है? एक ही केस में बन सकता है। कौन सा? इनको भी थ्री फाइव ले लिया जाए, वरना यदि थ्री फाइव के अलावा आपने कुछ और ले लिया तो बाबू ये नहीं बन पाएगा। ओके, यानी यदि यहां का प्रोडक्ट आपने दो प्राइम नंबर का प्रोडक्ट बनाया है, चाहे वो सेम है चाहे डिस्टिंक्ट है, तो वही प्रोडक्ट आपको यहां भी जनरेट करना पड़ेगा, तभी जीरो आएगा। ऐसा कतई नहीं हो सकता कि इस सात में से दो यहां ले लिए, बचे हुए पांच में से दो यहां ले ले, तो हम जीरो नहीं कर पाएंगे। तो जीरो करने की एक पॉसिबिलिटी कौन सी आ जाती है? एक पॉसिबिलिटी आ जाती है कि हम ए बी सी डी इनमें से चारों के चारों को नॉन जीरो रखें। अब नॉन जीरो रखेंगे तो क्या समझ में आता है मेरे बच्चे? बहुत सिंपल सी बात है। ए के लिए कितनी चॉइस, या मान लीजिए बी के लिए, बी के लिए कितनी चॉइस, आप आसानी से डिसाइड कर सकते हैं। कैसे करेंगे इसको भाई? कुल मिला के आप यहां पर कैसे करें, कुछ नहीं मेरे बच्चे, आप यहां पर एक काम की मैं ये बी और सी अलग अलग लेता हूं, डिस्टिंक्ट लेता हूं, डिस्टिंक्ट लेता हूं, तो मैं क्या करता हूं, इन सात में से दो प्राइम नंबर का सिलेक्शन करता हूं। हाँ, उनको बी और सी को असाइन करने की मेरे पास कितनी पॉसिबिलिटी है? टू फैक्टोरियल। जैसे मैंने मान लीजिए तीन और पांच उठाया तो मैं बी को तीन पांच और सी को पांच, और ऐसा मैं ऐसा भी कर सकता हूं कि बी को पांच और सी को तीन ले लूं। हाँ, यानी पहले सात में से दो प्राइम नंबर सेलेक्ट किए, फिर उनको इनको असाइन करने का तरीका टू फैक्टोरियल। फिर ये वैल्यू फिक्स हो गई। अब मुझे जीरो बनाने के लिए इस वैल्यू को भी इसी के इक्वल करना है, तो जो दो प्राइम नंबर यहां यूज किए हैं वही यहां भी यूज करने हैं, और यहां उनको फिर अरेंज करने की मेरे पास कितनी चॉइस है? दो। क्यों भाई? तीन पांच मैंने यहां उठा लिया तो तीन पांच यहां भी ले सकता हूं। अब यहां भी उनको अरेंज करने की दो चॉइस है ना, थ्री फाइव या फाइव थ्री, कैसा भी हो सकता है। जी हाँ, आप देखो यहाँ थ्री फाइव और यहाँ फाइव थ्री ले लूं चलेगा ना, कोई दिक्कत नहीं है, प्रोडक्ट मेरा फिक्स है। ओके, तो जब डिस्टिंक्ट नंबर ले रहा हूं तो ये केस बन गया। और जब मेरे बच्चे मैंने मान लीजिए इस नंबर को सेम ही बना दिया, बी और सी आपस में इक्वल ले लिए, तो क्या करूंगा, सात नॉन जीरो प्राइम नंबर जो है हमारे पास उनमें से एक सेलेक्ट किया, बी भी वही बना दिया, सी भी वही बना दिया, अब ए डी भी वही बनाना पड़ेगा, मेरे पास चॉइस ही नहीं है। क्यों? जो यहां है वही यहां पर होना चाहिए, प्रोडक्ट सेम होगा तभी डिफरेंस जीरो आएगा, यानी अरेंज करने का एक ही तरीका है। कितना आ गया कैलकुलेट कर लेते हैं ना लाला, क्या दिक्कत है। आप देखिए सेवन सी टू आपको पता है, सेवन सी टू यहाँ आपके पास फोर्टी टू, फोर्टी टू और टू आपके पास ये हो जाएगा एटी फोर प्लस सेवन यानी नाइन्टी वन आ गया मेरे भाई ये तो। जी हाँ। <clears throat> फिर इसी तरह से केस टू पकड़ते हैं। अभी हमने क्या किया था, ए बी सी डी में से कोई भी जीरो नहीं है। अब हम क्या कर सकते हैं कि भाई ये प्रोडक्ट भी जीरो बने और ये भी जीरो बने। अब देखो जीरो बनाने की संभावना देखो, दो नंबर्स बी और सी मुझे जीरो, हाँ, इनका प्रोडक्ट जीरो बनाना है तो कंफर्म है कि इनमें से एक जीरो लेना पड़ेगा। हाँ, दूसरा मैं कुछ भी ले सकता हूं, तो मेरे पास बी इंटू सी को जीरो बनाने की कितनी चॉइस है, जरा गौर से देखिएगा। B zero C zero, B zero C three, B zero C five, ऐसे ही चलेगा बी जीरो और सी नाइनटीन। कितनी चॉइस हो गई देख लो। जी हाँ, आठ चॉइस हो गई। अब आप देखो ये वाली जो चॉइस है, ये वाली, इनको आप ऐसे रीअरेंज कर सकते हैं। भैया बी जीरो सी थ्री की जगह आपने क्या लिया, बी थ्री सी जीरो। हाँ, ओ इनमें तो इंटरचेंज करने का फर्क ही नहीं पड़ेगा ना। तो कुल मिला के बी इंटू सी यदि मैं जीरो बनाना चाह रहा हूं तो मेरे पास कितनी चॉइस हैं, फिफ्टीन चॉइस है। इन पंद्रह में से कोई सी भी एक चॉइस पकड़ो, बी इंटू सी को जीरो बना दो, और इन्हीं पंद्रह में से कोई सी भी एक चॉइस पकड़ो और ए और डी का प्रोडक्ट भी जीरो बना दो, दोनों जीरो, डिफरेंस जीरो आ गया लाल। ये कितना हो गया, fifteen into fifteen two twenty five. जी हाँ, हमारा फाइनल आंसर, फाइनल आंसर आप बड़ी आसानी से मैच कर सकते हैं कि हमारा फाइनल आंसर जो होगा वो होगा eight power four minus of ninety one, जो यहां पर है माइनस ऑफ टू ट्वेंटी फाइव। ये तो कैलकुलेट करके आप निकाल ही लेंगे। ये एडवांस देने जा रहे हैं, इतनी कैलकुलेशन तो आनी चाहिए, एट पावर फोर तो निकाल ही लेंगे ना, प्लस माइनस तो कर ही लेंगे। जी हाँ, कर लीजिएगा। तो बच्चे अगले क्वेश्चन पे आते हैं। देखो ये फिर मैंने आपको जो दिखाया वो वही था, क्या blending of chapters, blending of concept होगा, मिलेगा आपको पीएनसी के साथ, तो बहुत संभावना है कि या वो प्रोबेबिलिटी पर आएगा आएगा या फिर वो आपके मैट्रिसेस डिटरमिनेंट पे आएगा या किसी और चैप्टर, हाँ, चैप्टर में भी आ सकता है। तो चीज़ें जो हैं वो काफ़ी फ्रिक्वेंटली मिला के आती है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने आ गया और ये भी एक बहुत प्यारा क्वेश्चन है। जी हाँ, ये हालांकि मैंने लगभग लगभग सात आठ साल पहले हाँ फ्रेम किया था, लेकिन आज भी ये क्वेश्चन उतना ही अच्छा, उतना ही नया बना हुआ है। देखिए क्या है क्वेश्चन, एक बार पढ़ते हैं। कॉम्प्रिहेंशन है, ये कॉम्प्रिहेंशन है, फिर इसके दो क्वेश्चन हमारे सामने आएंगे, ये और ये, हम इन दोनों को सॉल्व करेंगे। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है।
हाँ जी, तो ये जो क्वेश्चन कह रहा है बच्चे कि ये क्या कह रहा है, ये कहता है consider two system of parallel lines mutually perpendicular in a plane containing n lines in each system and distance between pair of adjacent line is 1 unit in each system. क्या कह रहा है, दो सिस्टम है पैरेलल लाइंस के, आपस में परपेंडिकुलर हैं, और फिर कहता है कि एक में n number of lines हैं containing n lines in each system and distance between pair of lines is 1। यानी कुल मिला के सिचुएशन ऐसी कहता है, ये एक लाइन, ये दूसरी लाइन, ये तीसरी लाइन, ये चौथी लाइन, ऐसे चल रहा है और इसमें n number of lines हैं। ये एक सिस्टम है। दूसरा सिस्टम कहता है कि ऐसा है, इसी के परपेंडिकुलर है, एक, दो, तीन, चार, ऐसे ही यहाँ भी n number of lines हैं। फिर उसने एक और बात कही है कि भैया इन सिस्टम की एडजेसेंट लाइन के बीच में दूरी जो है वो बराबर बनी हुई, ये भी वन है और ये भी वन है, ऐसा कह रहा है। यानी अल्टीमेटली वन बाय वन की ग्रिड बनने वाली है, इससे वन बाय वन के स्क्वायर की ग्रिड बनने वाली है। ये सारा उसने जो है पैराग्राफ कहा है। अब इसका पहला क्वेश्चन क्या कहता है, n is equals to six, total number of ways of selecting four squares, n six है, ध्यान दीजिएगा। तो इसका मतलब आपको पता है कि यदि एन सिक्स है तो फाइव बाय फाइव स्क्वायर्स की ग्रिड बनेगी। यस डेफिनेटली, जरा उसको बना के देख भी लेते हैं क्या बनेगा। एन सिक्स के केस में कैसे बनेगा वो हम समझ लेते हैं। दो, तीन, चार, पाँच, छः, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये आ गया। देखो सिक्स लाइंस हो गई, तो आपको दिख रहा है फाइव स्क्वायर्स यहाँ हॉरिजॉन्टल में है, फाइव ही वर्टिकल में है, तो फाइव वन बाय वन के स्क्वायर्स का ग्रिड बन गया। अब वो क्या कह रहा है, आगे बढ़, one unit side length from grid formed by above line such that exactly three pairs. वो कहता है total number of ways of selecting four squares, वो कहता है चार स्क्वायर वन बाय वन के आपको सेलेक्ट करने हैं, और ये चार स्क्वायर कैसे होने चाहिए उसको देखिए। वो कहता है चार स्क्वायर ऐसे होने चाहिए such that exactly three pairs of squares have exactly one common point, one common vertex and three have no common vertex. यानी आप चार का सिलेक्शन कर रहे हैं मेरे बच्चे, तो चार में से दो दो को सेलेक्ट करेंगे तो कुल मिला के छह सिलेक्शन हो जाएंगे। चार स्क्वायर सेलेक्ट किए, अब मैं उनमें से दो दो के पेयर बना रहा हूँ या दो दो के सिलेक्शन कर रहा हूँ, तो कितने तरीके से कर सकते हैं, छह तरीके से, फोर सी टू। वो कहता है इन छह में तीन पेयर ऐसे हैं जिनमें एक एक वर्टिक्स कॉमन है स्क्वायर में, और तीन पेयर ऐसे हैं जिसमें वर्टिक्स कॉमन नहीं है।
यानी पेयर जो है वर्टिक्स कॉमन वाले कौन कौन से हो सकते हैं बाबू? यानी कहीं ना कहीं वो समझाने की कोशिश कर रहा है, जैसे आपने एक ये ले लिया, एक ये ले लिया, इन दोनों स्क्वायर में एक वर्टिक्स कॉमन आ गया। यस, फिर कहता है कि ऐसे भी तीन पेयर हैं जिनमें वर्टिक्स कॉमन नहीं है। तो अब कुल मिला के ऐसे चार स्क्वायर का सिलेक्शन कैसे कर सकते हैं? बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। क्यों प्यारा है? यहां आपको थॉट देना पड़ेगा। कैलकुलेशन में आपसे या तो ज्यादा काउंटिंग होगी या कुछ छूट जाएगा, यानी या तो कुछ रिपीट हो जाएगा या कुछ छूट जाएगा। बहुत कॉन्शियसली समझ बूझ कर आप इसको सही तरह से कर सकते हैं। जब तक आप इसको लॉजिकली अप्रोच नहीं करेंगे ना, आप ये आंसर नहीं कर पाएंगे। भाई आपको ऐसा लगेगा यार ये कुछ छूट तो नहीं गया, यही होगा क्या? और आंसर मिलाएंगे तो पता चलेगा कि हमारा आंसर ज़्यादा आ रहा है, इसका मतलब हमने किसी को शायद डबल काउंट कर लिया। जी हाँ, ये होने की संभावना पीएनसी में आपके साथ ये काफ़ी सारे क्वेश्चन में होता भी है, तो ये होने की संभावना बहुत ज़्यादा है यहाँ। तो एक लॉजिकल अप्रोच जिससे कि ये कभी ना हो, ना तो कुछ छूटे और ना कोई डबल काउंट हो, कैसे उसको समझिएगा मेरे बच्चे। मैं यहां पर ऐसे स्क्वायर्स के सिलेक्शन के लिए जो ग्रिड यूज होगी मैक्सिमम उसकी डायमेंशंस क्या होंगी वो पकड़ने की कोशिश करता हूं। मैं पहला केस लेता हूं, उसको समझने का प्रयास कीजिएगा कि मैं यहां से फोर बाय फोर का सिलेक्शन करता हूं। मैं अभी चार स्क्वायर बाद में सेलेक्ट करूंगा, पहले मैं यहां से ग्रिड पकड़ रहा हूं फोर बाय फोर की। तो जैसे फोर बाय फोर की ग्रिड का मतलब कुछ ऐसा समझिएगा। ओके, बात तो सही है, ठीक है। अब इस फोर बाय फोर की ग्रिड में मैं चार स्क्वायर एस पूरी, मैं फोर बाय फोर की पूरी डायमेंशंस यूज करूंगा और चार स्क्वायर सेलेक्ट करूंगा जिसमें तीन में वर्टेक्स कॉमन होगा, तीन में नहीं होगा। कैसे देखिए, अब यदि मैं यहां पर ऐसा सिलेक्शन कर लूं मेरे लाल, इस सेलेक्टेड ग्रिड के डायगोनल के चारों स्क्वायर पकड़ लूं, तो इस सेलेक्टेड ग्रिड के डायगोनल के चारों स्क्वायर जब मैं पकड़ूंगा तो देखना इन दोनों में एक वर्टेक्स कॉमन आ गया, इन दोनों में एक वर्टेक्स कॉमन आ गया, इन दोनों में एक वर्टेक्स कॉमन आ गया, यानी तीन पेयर मिल गए जिनमें वर्टेक्स कॉमन है, और तीन पेयर ऐसे भी हैं जिनमें वर्टेक्स कॉमन नहीं है। कैसे? इसमें और इसमें कोई कॉमन नहीं है, इसमें और इसमें कोई कॉमन नहीं है, इसमें और इसमें कोई कॉमन नहीं है। ओ, यानी ये तो अलग अंदाज में खेल रहा था। यस, अब बात आती है कि यदि मैं ये पकड़ लूं कि कितने तरीके से मैं फोर बाय फोर की ग्रिड सेलेक्ट कर सकता हूं, तो हर ग्रिड में मेरे पास ऐसे सिलेक्शन की दो चॉइस होंगी। कौन सी? कि या तो ये वाला डायगोनल पकड़ लूंगा या ये वाला डायगोनल पकड़ लूंगा। हाँ, तो सबसे पहले तो फोर बाय फोर की ग्रिड सेलेक्ट करने की चॉइस कितनी है मेरे पास?
फोर बाय फोर के लिए मेरे बच्चे मुझे दो वर्टिकल लाइन और दो हॉरिजॉन्टल लाइन सेलेक्ट करनी है। जब मैं पहली वर्टिकल लाइन ये वाली सेलेक्ट करता हूं और फोर बाय फोर का ग्रिड चाहिए तो दूसरी वर्टिकल लाइन ये वाली सेलेक्ट की जा सकती है, यानी एक ऐसा स्क्वायर बन, ऐसा ग्रिड बन जाए। दूसरा कौन सा कि मैं पहला लाइन वर्टिकल ये वाला सेलेक्ट करूं तो दूसरा मुझे ये वाला मिलेगा। अब इसके अलावा मुझे मेरे पास चॉइस नहीं है, क्यों? यदि मैं इस वर्टिकल लाइन का सिलेक्शन करता हूं तो आगे फोर बाय फोर के लिए मुझे एक और लाइन चाहिए थी, वो नहीं है। यानी यदि मैं देखूं तो हॉरिजॉन्टल लाइन यदि फर्स्ट वाली सेलेक्ट की एच वन, मान लो मैंने इसे कहा कि भाई ये वर्टिकल लाइन वी वन, ये वी टू और ये वी थ्री, ये वी फोर, ये वी फाइव और ये वी सिक्स है। तो वी वन के साथ वी फोर मैं वी फाइव सेलेक्ट कर सकता हूं, वी टू के साथ वी सिक्स कर सकता हूं। और ऐसा ही मैं हॉरिजॉन्टल वाले केस में भी कर सकता हूं। ये एच वन है, ये एच टू है, ये एच थ्री है, ये एच फोर है, ये एच फाइव है, ये एच सिक्स है। यदि मैं एच वन का सिलेक्शन करता हूं तो मेरे पास चॉइस है एच फाइव की, और इसी तरह से एच टू का सिलेक्शन करता हूं तो एच सिक्स की चॉइस है। यानी दो वर्टिकल लाइन सेलेक्ट करने की दो चॉइस, दो वर्टिकल, दो हॉरिजॉन्टल लाइन सेलेक्ट करने की दो चॉइस। तो मेरे पास फोर बाय फोर की ग्रिड के सिलेक्शन की चॉइस हो गई, दो for horizontal line, two for vertical line. अब ऐसे हर सिलेक्शन में मैं ऐसे चार स्क्वायर सेलेक्ट करना चाह रहा हूं जो मुझे क्वेश्चन में बोला है, तो उसका तरीका क्या है, डायगोनली या तो ये वाला पकड़ेंगे या ये वाला पकड़ेंगे, यानी इस सिलेक्शन की चॉइस टू। ये तो हो गया फोर बाय फोर, पूरी लेंथ यूज करी मैंने फोर बाय फोर की। अब देखिएगा अगली पॉसिबिलिटी पकड़ते हैं हम, क्या फोर बाय थ्री में ऐसा सिलेक्शन पॉसिबल है? क्या फोर बाय फाइव बाय, देखिए क्या फाइव जा सकते हैं क्या किसी साइड में? फोर नहीं, किसी साइड में फाइव जा, फाइव जाने का मतलब नहीं है, ये मैक्सिमम लेंथ हो सकती है। यदि मुझे चार स्क्वायर सेलेक्ट करने हैं तो डायगोनली सेलेक्ट करने पर ही मैं सबसे बड़ी डायमेंशंस कवर करूंगा। ठीक, अब देखिए मैं अगला खेल करता हूं बच्चे कौन सा, उसको समझिएगा। मैं फोर बाय थ्री का सिलेक्शन करता हूं, यानी एक साइड लेंथ फोर हो और एक थ्री हो। तो जरा गौर से देखिएगा किस तरह के सिलेक्शन की बात की जा रही है। ये फोर बाय थ्री की ग्रिड सेलेक्ट कर दी, इधर से फोर है, इधर से थ्री है। अब सबसे पहले तो ये देखते हैं कि फोर बाय थ्री के ग्रिड के सिलेक्शन के तरीके कितने हैं। यदि मुझे यहां पे फोर चाहिए तो मुझे पता है दो वर्टिकल लाइन में मेरे पास दो ही चॉइस है, वी वन वी फाइव या वी टू वी सिक्स. जी हाँ, हॉरिजॉन्टल लाइन में मेरे पास कितनी चॉइस है, एच वन के साथ एच फोर, एच टू के साथ एच फाइव, एच थ्री के साथ एच सिक्स, तीन चॉइस।
अब फोर बाय थ्री के साथ साथ मैं मेरे बच्चे थ्री बाय फोर भी तो कर सकता हूं। यस, जी हाँ, जब ऐसा किया है तो ऐसा भी कर सकते हैं, और ऐसा कर दिया तो इसी को टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं। फोर बाय थ्री वाला चॉइस ही थ्री बाय फोर में भी होगा। ये फोर बाय थ्री या थ्री बाय फोर की ग्रिड सेलेक्ट करने के तरीके हो गए। अब इस ग्रिड में मुझे चार स्क्वायर सेलेक्ट करने हैं जो यहां बोले हैं, और कैसे कि दो तीन पेयर ऐसे होने चाहिए जिनमें एक एक वर्टेक्स कॉमन हो, तीन पेयर ऐसे होने चाहिए जिसमें एक भी वर्टेक्स कॉमन ना हो। जरा गौर से देखिएगा, क्या ऐसा पॉसिबल है मेरे बच्चे? एक संभावना क्या ये है, क्या आप मुझे बताएंगे? इस पेयर में ये वर्टेक्स कॉमन, इस पेयर में ये वर्टेक्स कॉमन, इस पेयर में ये वर्टेक्स कॉमन, तीन पेयर मिल गए एक एक वर्टेक्स कॉमन वाले। इसका इसके साथ कोई कॉमन नहीं है, इसका इसके साथ कोई कॉमन नहीं है, इसका इसके साथ कोई कॉमन नहीं है। तीन पेयर ऐसे भी मिल गए जिनमें कोई कॉमन वर्टेक्स नहीं है। यानी देखें तो ये एक एल शेप बन रही है ऐसे। अब ऐसा सिलेक्शन कितने तरीके से हो सकता है मेरे बच्चे? यहां पे मैंने एल ऐसे बनाया, मैं एल ऐसे भी बना सकता हूं, जैसे अभी देखिए एक एल तो मैंने ऐसे बना दिया, एक एल ऐसे भी बन सकता है, ये तीन और ये बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है, कोई डाउट नहीं है इसमें। क्या और कोई तरीका है? बिल्कुल तरीका है। एक एल ऐसे बन जाएगा यहां से यूं, ओ, और एक एल ऐसे ही यहां से यहां से बनेगा, कैसे? ये वाला। यानी ऐसे उसमें चार तरीके होंगे जिसमें आप ऐसे स्क्वायर का ऐसे चार स्क्वायर का सिलेक्शन कर सकते हैं। ये हो गया। अभी थोड़ा सा ज़्यादा कचरा हो जाएगा इसलिए मैं यहाँ से ये हटा देता हूँ सब कुछ, ठीक है ना। ये समझ में आ गया। अब हम यहाँ से इन चीज़ों को हटाते हैं ताकि हमें चीज़ें जो है समझ में भी आए कि कैसे क्या करना है। अगला वाला केस बनाएंगे क्योंकि हम इसको हम ऐसे ही रहने देते हैं यहाँ तक, ये हमारा हो गया, ठीक है ना। ये अब इसमें हमें पता है कि ऐसे उसमें हर बार चार सेलेक्ट हो सकते हैं, ये हमारा इसका आ गया। अब ये हमने कवर कर लिया थ्री बाय फोर या फोर बाय थ्री वाला केस। अब देखो यहाँ मैंने पूरी लेंथ कवर की थी, थ्री बाय फोर पूरा कवर किया हुआ है, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि आप यहाँ पे कुछ और कॉम्बिनेशन बनाए जिसमें थ्री बाय फोर कवर ही ना हो, ये ध्यान रखना। अगला केस देखिएगा क्या, अब मेरे बच्चे मैं यहाँ पर फोर इंटू टू की बात करता हूँ। फोर इंटू टू का सिलेक्शन यदि मुझे करना है तो आपको समझ में आना चाहिए कुछ ऐसा सिलेक्शन करने वाला हूं मैं।
ये वाला। इस सिलेक्शन में पहले तो ये फोर इंटू टू का सिलेक्शन कैसे हो सकता है? फोर इंटू टू के साथ ये टू इंटू फोर भी हो सकता है, बात एक ही है। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, दो वर्टिकल लाइन ऑल्टरनेट वाली, तो वी वन के साथ वी थ्री सेलेक्ट कर लूं, वी टू के साथ वी फोर कर लूं, वी थ्री के साथ वी फाइव कर लूं, वी फोर के साथ वी सिक्स कर लूं। जी हाँ, तो कुल मिला के मेरे पास कितनी चॉइस है, चार चॉइस है। और फोर की यहाँ मेरे पास कितनी चॉइस है, वी वन के एच वन के साथ एच फाइव और एच टू के साथ एच सिक्स, यानी दो ही चॉइस है। तो यहाँ आपके पास फोर इंटू टू आ गया। और इंटू टू क्यों भाई, ये होगा या ये होगा? यस। अब इसमें चार स्क्वायर का सिलेक्शन करते हैं। जी हाँ, चार स्क्वायर का सिलेक्शन जिनमें तीन पेयर में एक एक वर्टिक्स कॉमन हो, तीन में ना हो। जरा गौर से देखिएगा, माशाअल्लाह क्या शानदार निकल के आया। देखो आप यहाँ पे इन दोनों में एक वर्टिक्स कॉमन, इन दोनों में वर्टिक्स कॉमन, इन दोनों में वर्टिक्स कॉमन, इन दोनों में कोई कॉमन नहीं, इन दोनों में कोई कॉमन नहीं, इन दोनों में कोई कॉमन नहीं। ओके, और आप देखो फोर बाई टू पूरा कवर किया है मेरे लाल। हाँ, तो इसका मतलब यहां पर अब ऐसे हमें सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो कितनी चॉइस होंगी, या तो ये वाला पैटर्न या फिर ये वाला पैटर्न। ऐसा भी तो हो सकता है कि ये सिलेक्शन कर लें। हाँ, तो सिलेक्शन की चॉइस कितनी होगी? सिलेक्शन की चॉइस दो हो गई, इसको हटा देते हैं जी। सिलेक्शन की चॉइस दो हमें समझ में आ गई, आ गई। तो यहाँ इंटू टू कर लेते हैं। ये हमारा खेला किसका हमने कंप्लीट कर दिया, फोर इंटू थ्री, हाँ फोर इंटू टू का। अब क्या कोई बाकी है? अरे लाल एक और हो सकता है, जरा गौर देख ले, गौर से देखते हैं। क्या थ्री इंटू थ्री में काम चलेगा क्या हमना? थ्री इंटू थ्री यानी कुछ ऐसा सिलेक्शन मेरे लाल, ये वाला इसमें चल सकता है क्या? इसमें ऐसे स्क्वायर का सिलेक्शन हो सकता है क्या? बताएंगे क्या आप? हो सकता है। पहले तो हम थ्री इंटू थ्री का सिलेक्शन कैसे होगा उसको पकड़ेंगे मेरे बच्चे। थ्री इंटू थ्री में मुझे या तो मैं we one के साथ वी फोर ले लूं, वी टू के साथ वी फाइव ले लूं, वी थ्री के साथ वी सिक्स ले लूं। तीन चॉइस हॉरिजॉन्टल के लिए, तीन ही वर्टिकल के लिए होगा ये। अब ऐसे हर थ्री इंटू थ्री में ये चार स्क्वायर का selection with the given condition कैसे किया जा सकता है? कोई संभावना आपको दिख रही है क्या? मेरे को तो दिख रही है लाला, आपको दिख रही है दिख रही है मुझे नहीं पता। लो जी बन गया काम। एक वर्टिक्स कॉमन, एक वर्टिक्स कॉमन, एक वर्टिक्स कॉमन, इनमें कुछ कॉमन नहीं, इनमें कुछ कॉमन नहीं। और इसी तरह से किसमें कॉमन नहीं, इसमें कॉमन नहीं, इसमें कॉमन नहीं, इसमें कॉमन नहीं, बन गया काम। तीन में एक वर्टिक्स कॉमन है, तीन में कॉमन नहीं है, और पूरा थ्री बाय थ्री कवर हो रहा है। देखो अब ऐसी चॉइस कितनी होंगी यहां पर, इस डायगोनल के साथ इसे लें या इसे लें, दो चॉइस, फिर इस डायगोनल के साथ इसे लें, इसे लें, दो चॉइस, यानी कुल मिला के चार ठो चॉइस हो गई इसमें। ओ अब इससे नीचे, इससे छोटी ग्रिड में फोर स्क्वायर्स का सिलेक्शन इस कंडीशन के साथ नहीं हो सकता। देख लो आप, चाहे आप फोर इंटू वन ले लें, चाहे आप थ्री इंटू टू ले लें, अब आप सेलेक्ट नहीं कर पाएंगे। तो ये सारी लॉजिकल अप्रोच के साथ सारी संभावनाएं पकड़ी हैं, कुछ छूटा भी नहीं है और कुछ डबल भी काउंट नहीं हुआ। नंबर निकाल लेते हैं एग्जैक्टली अब आपको, क्योंकि एग्जैक्ट आंसर चाहिएगा। तो मेरे बच्चे यहाँ से तो मेरे पास कितना हो गया, एट हो गया। फिर यहां से मेरे पास कितना हो गया, ये हो गया जी आपका twelve, twelve into four forty eight. फिर यहां से कितना हो गया, यहां से देखें आपके पास तो eight into four thirty two, ठीक। यहां से कितना हो गया, nine into four thirty six. Count कर लेते हैं तो ये बन गया एटी, एटी और ये आपके पास कितना हो गया forty four, eighty forty four one twenty four. जी हाँ, सी हमारा आंसर आ गया। देखो आप एग्जैक्ट आंसर बड़े ही लॉजिकल अप्रोच से। तो ये कॉम्प्रिहेंशन फिर मैंने आपको समझा था कि बहुत ही प्यारा है। मैंने आपसे कहा था कि ये ज़रूर है कि इसे लगभग सात से आठ साल पहले मैंने फ्रेम किया था, लेकिन आज भी ये उतना ही सटीक बैठता है यदि आपको चीज़ें सीखनी है। और आप कहेंगे क्या ऐसे इस तरह के केसेस बनाने वाले क्वेश्चन आते हैं? मेरे बच्चे यदि आप रिकॉर्ड उठा के देखेंगे तो पिछले कुछ सालों में ये कुछ पर्टिकुलर इस तरह के केसेस काउंट करने, अलग अलग केस में चीज़ें काउंट करने वाले क्वेश्चन भर भर के आए पीएनसी के, पीएनसी प्रोबेबिलिटी के। तो आप इनसे बचने की कोशिश न करें, आपको ऐसे क्वेश्चन मिलने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं, इसी का सेकंड पार्ट, इसी कॉम्प्रिहेंशन का दूसरा क्वेश्चन। ये क्वेश्चन क्या कहता है? For n equals to three, number of ways in which squares of one unit side length can be colored with three different colors with four, uh, two different shades of each, such that no two squares with common sides has same color of any shade. समझेगा, n equals to three, n equals to three में मेरे बच्चे क्या होने वाला है, तीन वर्टिकल लाइन, तीन हॉरिजॉन्टल लाइन, यानी सिचुएशन कुछ ऐसी होगी, वन बाय वन के फोर स्क्वायर्स का एक ग्रिड होगा, होगा नहीं होगा? यस। अब वो क्या कह रहे हैं, वो कह रहा है कि इन चारों स्क्वायर्स को आपको सर कलर करना है। कलर के लिए आपके पास क्या चॉइस है? कलर के लिए आपके पास तीन डिफरेंट कलर्स अवेलेबल हैं और हर कलर के आपके पास कितने शेड हैं? दो शेड हैं। यहाँ शेड का क्या मतलब है, जैसे मान लीजिए आपके पास ग्रीन कलर है तो डार्क ग्रीन भी है, लाइट ग्रीन भी है, रेड है तो डार्क रेड भी है, लाइट रेड भी है, ऐसे है। यानी तीन कलर हैं और तीनों कलर के दो शेड हैं आपके पास। फिर कहते हैं कि आप यहां पे इन चारों स्क्वायर को ऐसे कितने तरीके से कलर कर सकते हैं कि such that no two squares with common side, यानी कोई भी स्क्वायर जिसमें एक साइड कॉमन है उन दो स्क्वायर में सेम कलर ना हो, same colour with any shade बोला है। देखो आप, यानी वो कहता है कि यहां यदि ग्रीन किया है तो यहां ग्रीन नहीं होना चाहिए। ऐसा वो ये ये भी कह रहा है कि यहां डार्क ग्रीन और यहां लाइट ग्रीन ये भी नहीं चलेगा, यानी ग्रीन अगल बगल में चाहिए ही नहीं, यानी सेम कलर अगल बगल में नहीं चाहिए, चाहे वो डिफरेंट शेड का हो तो भी आप नहीं कर सकते। यानी हम यहां पर अब क्या करेंगे, इन दोनों में सेम कलर नहीं होना चाहिए, इन दोनों में सेम कलर नहीं होना चाहिए, इन दोनों में सेम कलर नहीं होना चाहिए, इन दोनों में सेम कलर नहीं होना चाहिए। और सेम कलर की बात करें, कलर की बात कर रहा हूं, शेड की बात नहीं कर रहा, शेड बाद में देखेंगे। यानी उसका कहने का मतलब है, मतलब है डार्क रेड और लाइट रेड नहीं चलेगा बाबू अगल बगल में। हाँ, यहां रेड है या ग्रीन है, फिर शेड कैसा भी है चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। अब ये जो है इसको आपने अप्रोच किया होगा और आप यहां मैक्सिमम लोग जो है, हाँ, तीन की जगह छह कलर लेके चल रहे हैं, छह कलर लेके चल रहे हैं कि साहब छह कलर है। लेकिन बच्चे यदि आप यहां छह कलर लेके चलोगे तो मजेदार चीज क्या है कि जो कलर यहां किया वो यहां नहीं कर सकते। लेकिन अब आप देखो यहां पर आपने ग्रीन में मान लो, हाँ क्या किया है, कोई सा भी किया है, उससे लेना देना नहीं है। यहां आप ग्रीन, यहां ग्रीन कब नहीं कर सकते, चाहे आपने यहां डार्क ग्रीन किया, चाहे यहां लाइट ग्रीन किया, यहां ग्रीन नहीं कर सकते। तो ये जो छह लेके कर रहे हैं वो उलझ गए हैं, उनसे हो नहीं रहा है। करना कैसे है, करना देखो इस चीज को ऐसे समझो, बड़ी प्यारी चीज है, बड़ा आसान क्वेश्चन है यदि उस तरीके से चलेंगे तो, कि मैं पहले इन ब्लॉक को, इन स्क्वायर को कलर असाइन कर देता हूं, शेड बाद में देखेंगे। मान लो मैंने कलर असाइन ऐसे कर दिया, रेड ग्रीन रेड ब्लू, मेरी कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, कोई भी दो स्क्वायर जिनमें कॉमन साइड है उनमें सेम कलर नहीं। ये कलरिंग मैंने असाइन कर दी इन चारों स्क्वायर्स को। अब जितने तरीके से ऐसे कलरिंग असाइन कर सकते हैं वो तरीके पकड़ लो। अब जैसे ही आपसे किसी ने कहा यहां आपको रेड फिल करना है, अब यहां रेड फिल करने की दो चॉइस है, डार्क या लाइट। यहां ग्रीन फिल करने की दो चॉइस है, डार्क या लाइट। यानी हर ब्लॉक में जैसे कलर फिक्स किया, किसी ने लिख दिया जी, अब आपके पास दो चॉइस है उसको पेंट करने की। किसी ने लिख दिया आर, अब वहां पर आपको दो चॉइस है पेंट करने की, लाइट भी कर सकते हैं और डार्क भी कर सकते हैं। यानी आप पहले स्क्वायर्स को कलर असाइन करो, बस वहीं से खेल आपका बन जाएगा। अब कलर असाइन कैसे करेंगे उसको समझिएगा मेरे बच्चे। मैं पहला केस लेता हूं कि मैं तीनों कलर यूज कर रहा हूं।
यानी इस ग्रिड को पेंट करने के लिए तीनों कलर यूज किए जा रहे हैं। ठीक, मान लो कलर आपके पास जैसा मैंने लिख दिया था रेड ग्रीन ब्लू ऐसे है मान लीजिए, तो मुझे तीनों कलर यूज करने हैं। तो किसी एक ब्लॉक पर मैं आया, उस ब्लॉक को फिल करने की, उस ब्लॉक को कलर असाइन करने की कितनी चॉइस है? कलर असाइन करने की तीन चॉइस, इनमें से कोई भी एक कलर ले लिया। जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल कि हमने रेड ले लिया, ठीक, ऐसे करें, ऐसे में उलझ जाएंगे। अब मैं तरीका बताता हूं कैसे करना है। मेरे बच्चे, जैसे आपने ये देखा कि मुझे तीनों कलर यूज करना है, तो आपको ये चीज ध्यान रखनी है, तीन कलर हैं, चार स्क्वायर है, यानी एक कलर का रिपीटेशन करना पड़ेगा तब जाके काम बनेगा। ओ, एक कलर का रिपीटेशन करना पड़ेगा। तो इन तीन में से पहले तो एक कलर का सिलेक्शन करो जिसको आपको दो ब्लॉक असाइन करने हैं। ओ, आपने कर लिया थ्री सी वन से। अब जैसे आपने मान लीजिए आर जी बी में से आर उठा लिया, रेड वाला उठा लिया एक कलर। अब ये रेड वाला कलर आपको दो जगह भरना है, दो ब्लॉक को आपको रेड कलर असाइन करना है। तो अब आप देखिए तो कौन से ब्लॉक हो सकते हैं जिनमें सेम कलर असाइन हो जाए, या तो ये वाला या ये वाला, डायगोनली हो सकता है। हाँ, इसका मतलब जिस कलर को सेलेक्ट किया है उसको दो ब्लॉक असाइन करने की मेरे पास दो चॉइस है, कोई सा भी एक डायगोनल असाइन कर दूंगा, बन गया काम। जैसे मान लीजिए इन दोनों में मैंने आर भर दिया, अब बचे हुए दो कलर मुझे इन दोनों जगह में यूज करने हैं, तो बचे हुए दो कलर को इन दो जगह पर फिल करने की, यानी दो ब्लॉक में बचे हुए दो कलर असाइन करने की चॉइस कितनी, दो। यानी कुल मिला के ऐसा पैटर्न हो गया शायद कि एक ऐसा हो जाएगा और एक ऐसा हो जाएगा। ये कलर असाइन कर दिए मैंने, कौन सा तरीका जिसमें मैंने तीनों कलर यूज किए। मैं दूसरा केस लेता हूं मेरे लाल, केस कौन सा लेता हूं समझिएगा। मैं अब दो ही कलर यूज करूंगा, यानी पेंट करने के लिए दो ही कलर यूज करेंगे। अब यदि दो ही कलर यूज करेंगे तो क्या होगा मेरे बच्चे, मुझे पता है कलर दो हैं, स्क्वायर चार हैं, इसका मतलब क्लियर है इस डायगोनल में भी सेम कलर होगा, इस डायगोनल में भी सेम कलर होगा। यस, तो मुझे पहला काम क्या करना पड़ेगा, तीन कलर में से दो कलर सेलेक्ट करने पड़ेंगे। अब इन दो कलर को डायगोनल असाइन करने के तरीके दो, जी हाँ, जैसे मान लीजिए आपने रेड और ग्रीन सेलेक्ट कर लिया, तो आपके पास चॉइस क्या है, इन दोनों जगह रेड, इन दोनों जगह ग्रीन, या फिर इन दोनों जगह रेड, इन दोनों जगह ग्रीन। यस, दो चॉइस हैं।
अब क्या और कोई केस बनेगा? नहीं बनेगा। एक कलर से चारों ब्लॉक नहीं हो सकते। यस, जो कंडीशन दी उसमें, यानी कुल मिला के ब्लॉक को कलर असाइन करने की चॉइस ये हो गई। ये कितना हो गया मेरे बच्चे? ट्वेल्व। ये कितना हो गया? जी हाँ, ये हो गया सिक्स। तो टोटल कलर असाइन करने के तरीके कितने हो गए? एटीन। और फिर जैसे ही कलर असाइन किया, हर ब्लॉक को पेंट करने के दो तरीके हैं। पहले कलर असाइन किया, अब पेंट करना शुरू करते हैं। जैसे आपने यहां रेड देखा तो यहां इसको अब कलर करने की दो चॉइस है, या तो मैं डार्क रेड करूं या लाइट रेड करूं। इसके लिए भी दो, इसके लिए भी दो, इसके लिए भी दो, यानी टू पावर फोर, यानी हमारा आंसर आएगा एटीन इंटू सिक्सटीन। जी हाँ, और यहां तो मैं देख रहा हूं कि शायद यही मैच करेगा क्योंकि एटीन इंटू सिक्सटीन का लास्ट डिजिट एट होगा। क्वेश्चन सही है तो यही आंसर होगा, आप निकाल के देख सकते हैं आराम से। ठीक है, आगे बढ़ते हैं जी। तो ये क्वेश्चन जो है एक अलग अप्रोच से लेके जाना था कि पहले ब्लॉक को यानी स्क्वायर को कलर असाइन करना था, उसके बाद में उनको पेंट करते वक्त शेड को कंसीडर करना था। इनिशियली शेड में उलझ गए तो खेला हो जाएगा। और सोचो, यहां अभी मैंने आपको ये दिया, इसमें मैंने दो शेड दिए, यदि मैं ऐसे पांच शेड भी दे दूंगा तो अब कितना आसान हो गया। आप सोचो, यदि आपके अप्रोच से जाते हो पांच शेड होते हर कलर के तो पंद्रह कलर हो जाते हैं। हमारी अप्रोच से क्या है, बस कुछ नहीं है कि भैया यदि पांच शेड है तो यहाँ five to the power four आ जाएगा, बाकी सारा गेम तो यही रहेगा, आसानी से हो जाएगा, कितने शेड हो जाए। ठीक, अगला जी। तो पीएनसी में क्या मैटर करता है कि क्वेश्चन आपको आता है नहीं आता ये मैटर नहीं करता, उसको अप्रोच कैसे किया आपने। वो क्वेश्चन जब देते हैं बच्चे jee advanced के अंदर स्पेशली, तो उसमें ऐसी अप्रोच भी होती है जो बहुत उलझाने वाली होती है, ऐसी अप्रोच की संभावनाएं होती है। और हम मैक्सिमम लोग क्या होते हैं, उन संभावना, वो जो लेंदी वाली अप्रोच है ना, उसी से क्वेश्चन को अप्रोच कर रहे होते हैं। ये सबसे बड़ा खेला हमारे साथ होता है वहां। चलिए आगे बढ़ते हैं। During the time of demonetisation, ये डीमोनेटाइजेशन जब हमारा था वो हुआ था देश में, विमुद्रीकरण जिसे कहते हैं, नोटबंदी जिसे कहते हैं, ये जब हुई थी आज से काफ़ी समय हो गया अब तो, उस समय का फ्रेम किया हुआ क्वेश्चन है। लेकिन जो मैंने आपसे कहा ना कि अभी ऐसे क्वेश्चंस बहुत आ रहे हैं जिनमें कुछ फाइनाइट मतलब बहुत कम नंबर ऑफ केसेस होते हैं और वो वन बाय वन एक तरह से काउंट करने होते हैं। ये एक तरह से उसी अंदाज का क्वेश्चन, और आप देखें इसको करके, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, लेकिन जब तक आप कॉन्शियसली नहीं करेंगे आंसर सही नहीं आएगा। लेकिन आप फोकस होकर चीज़ों को करेंगे, देखेंगे बहुत आसानी से इसमें सब चीज़ें छुपी हुई हैं कि आप कितना आसानी से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं यदि आपने वो छिप छुपी हुई चीज़ों को पकड़ लिया।
आसानी से निकाल लेंगे। अगला देखते हैं। During the time of demonetization, two persons went to bank to get exchange their old money, gross value of 9,000, 5,500. दो बंदे हैं, अपने <clears throat> पुराने नोट बैंक को देने गए, नए लेने गए। एक के पास 9,000 थे, एक के पास 5,500 थे, ठीक है। Respectively, N is the total number of ways in which cashier can exchange their money if he had 5 2000 rupee notes, 6 500 rupee notes और 20 100 रुपी नोट्स। अब आप में से काफ़ी लोग कहेंगे सर क्वेश्चन ज़्यादा ही पुराना हो गया, अब तो 2000 के नोट बंद भी हो गए। जी हाँ, लेकिन आपके हाँ क्या कहते हैं इन्फॉर्मेशन के लिए बताऊं, यदि आप में से किसी को नहीं पता है कि अभी भी यदि आपके घर में 2000 का कोई नोट मिल गया है, आप उसे एक्सचेंज करा सकते हैं। 2000 के नोट का चलन बंद हुआ है, 2000 के नोट बंद नहीं हुए हैं। अभी भी आपको कुछ नहीं करना है, पोस्ट ऑफिस जाना है, 2000 के नोट देने हैं, एक फॉर्म क्लिक करना है, अकाउंट डिटेल देनी है, रिजर्व बैंक से आपका पैसा आपके अकाउंट में आ जाता है बदल के, ठीक है। तो अभी बंद नहीं हुआ है, इसके, इसका मतलब क्वेश्चन अभी बहुत ज़्यादा पुराना नहीं हुआ है। जी हाँ बच्चे, उस वक्त क्या था कि भाई बंदा गया जिसके पास 9000 है और एक है बंदा जिसके पास 5500 है, कैशियर के पास गए। कैशियर के पास जो इन हाँ एक तरह से मनी है वो कितनी है, पाँच दो हज़ार के नोट हैं, यानी कुल मिला के दस हज़ार रुपये तो वो हैं, ठीक। छः जो है वो 500 के नोट हैं, यानी कुल मिला के 3000 ये हैं, और 20 उसके पास सौ सौ वाले नोट्स हैं, यानी कुल मिला के 2000 उसके पास ये हैं। यदि कैशियर का टोटल अमाउंट देखेंगे कि उसके पास अभी कितना है तो वो 15,000 है मेरे बच्चे। ये जो डाटा मैं लिख रहा हूँ ये बहुत काम का है, और जो मैं आपसे कहता हूँ छोटी छोटी चीज़ें जो क्वेश्चन में होती है उनको आप लिखा करो, आदत डालो। ये ये प्रॉब्लम सॉल्विंग आर्ट है एक्चुअली। मैंने लिख लिया, अब मुझे दिख रहा है कि इन दोनों भाई का सम कितना है, 14,500, और कैशियर के पास कितना है, 15,000। यानी इन दोनों के नोट बदलने के बाद भी कैशियर के पास 500 रुपये बचेंगे। अब कैशियर के पास 500 रुपये बचने के दो तरीके हो सकते हैं यदि आप देखोगे तो इनमें क्या कि या तो उसके पास पांच सौ सौ के नोट बचे नोट बचेंगे और या उसके पास एक पांच सौ का बचेगा। 2000 के का उसके पास बच ही नहीं सकता। क्यों? उसके पास एक्सेस में सिर्फ 500 का अमाउंट है, यानी बचेंगे 500 तो 500 आप दो ही तरह से बच सकते हैं, या तो सौ सौ के पांच नोट या 500 का एक नोट। इसको यदि आपने पकड़ लिया तो चीजें बहुत आसान हो जाती है। ये मेरे बच्चे पर्सन वन है जिसको मुझे कितना देना है, जिसको मुझे 9000 देने हैं।
और ये पर्सन टू है जिसको मुझे वापस कितना रिटर्न करना है, पाँच हज़ार पाँच सौ। कैशियर यदि स्मार्ट है बंदा है तो उसको पहले किसके लिए काम करना चाहिए, इसके लिए कम मेहनत करनी है, कम पैसा वापस करना है, बाकी उसके लिए तो चॉइस कुछ नहीं है। भाई आपने यदि इसकी व्यवस्था कर दी, इसको रिटर्न कर दिया, तो आपके पास बचेंगे कितने, नौ हज़ार पाँच सौ, और आपको देने हैं नौ हज़ार, तो आप क्या करेंगे, बचे हुए से पाँच सौ निकाल के इसको पकड़ा देंगे, इसका काम तमाम हो जाएगा। यानी आसान क्या है, इसको हम जो है एक्सचेंज करते हैं, इसके नोट्स एक्सचेंज करते हैं। अब इसके नोट एक्सचेंज करने में फ़ायदा क्या है कि ये नंबर छोटा है, और इसमें हमें एक चीज़ समझ में आती है कि इसको कम से कम एक दो हज़ार का नोट देना ही पड़ेगा। यानी सारे के सारे पांच दो हज़ार के नोट इसको नहीं दे सकते, क्योंकि पांचों दो हज़ार नोट की वैल्यू कितनी है, टेन थाउजेंड, भाई को देना सिर्फ नौ हज़ार ही है। तो इसका मतलब यहाँ पे हमें समझ में आता है कि कम से कम एक दो, दो हज़ार का नोट इसको देना है, और इसको दो हज़ार के मैक्सिमम कितने दे सकते हैं, दो। ओ यानी गेम तो यही खत्म हो गया। तो अब क्या करते हैं बच्चे, लीजिए इन, इसको हमने दो हज़ार का एक दिया। अब एक चीज ध्यान रखना, उसने साफ साफ बोला है एक चीज, given that notes can differ only by their value, यानी नोट्स को आप सिर्फ उनकी वैल्यू से डिफर कर सकते हैं। यानी दो हज़ार के दो नोट सेम है आपके लिए, पाँच सौ के दो नोट सेम है आपके लिए। अलग अलग नोट कब है, जब उनकी वैल्यू अलग है। पाँच सौ दो हज़ार अलग है, लेकिन दो हज़ार दो हज़ार सेम है आपके लिए। तो यहां पर आप देखिए, इसको आप दो हज़ार के पांच में से कोई सा भी एक नोट दे दो, भाई के पास कितना पहुंच गया, दो हज़ार पहुंच गया। अभी कितना और देना है, साढ़े तीन हजार, थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड देने के तरीके समझिएगा। थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड में पहला तरीका यह है कि सारे के सारे सौ के नोट इसको पकड़ा दिए गए। हाँ, सारे के सारे सौ के नोट इसको पकड़ा दिए गए। अब सारे के सारे सौ के इसको पकड़ा दिए, और हमें एक और चीज ध्यान रखनी है, कैशियर को पांच सौ बचाने हैं। यदि सारे के सारे सौ के इसको दे दिए तो कैशियर पांच सौ का एक ही तरीके से बचा सकता है क्या, कि पांच सौ के एक नोट को उठा के जेब में रख ले। ओ, यानी यदि आप इसको दो हज़ार का एक दे रहे हैं और पांच सौ के छह दे, सॉरी सौ के आप इसको, सौ के आप इसको पूरे के पूरे कितने पकड़ा दे रहे हैं, बीस, तो ये एक ही तरीका होगा। फिर मेरे बच्चे दूसरा तरीका कि आप क्या करें, इसको दो हज़ार का एक दिया और आपने इसको सौ के दिए पंद्रह, अब सौ के पंद्रह दिए, एक पाँच सौ का देना पड़ेगा। यस बिल्कुल। तो इसका मतलब आपने क्या किया, इसको एक दो हजार का दिया, सौ के दिए पंद्रह, एक दिया पांच सौ का। अब जो बचे हुए हैं उसमें पांच सौ के भी बचे हैं और पांच सौ के भी बचे हैं। तो आप क्या करेंगे, कैशियर हैं आप, आपको पांच सौ बचाने हैं, तो आप या तो आपके पास अब दो चॉइस होगी, बचे हुए पांचों सौ सौ के नोट अपने पास रख लें और या फिर जो पांच सौ के पांच बचे हैं उसमें से एक उठा के रख लें। यानी ऐसे केस में दो चॉइस। फिर कौन सा कि अब अगला केस हम सौ के इसको दस ही देते हैं, दो हजार का एक दिया, सौ के दस दिए, तो कुल मिला के उसके बाद तीन हजार हो गए। अब आप पांच सौ के क्या देंगे, पांच सौ के उसको, क्योंकि अब कुल मिला के तीन हजार हो चुके हैं। आपने सौ, दो हजार का एक दिया, सौ के दस दिए, तो कुल मिला के तीन हजार दे चुके। अभी आपको उसको ढाई हजार देने हैं, तो आप क्या करेंगे, पांच सौ के उसको कितने पकड़ा देंगे, पांच। डेफिनेटली होगा ना ऐसे ही, बिल्कुल ऐसा ही होगा। तो अब जैसे यहां पर हमने पहले वाले केस में क्या किया था, दो हजार का एक दिया और सौ सौ के पूरे दे दिए, पांच सौ का एक दे दिया, बचे हुए पांच सौ के भी बचे हैं और सौ के नहीं बचे। तो बचाने का तरीका कैशियर के पास एक ही है। दूसरे वाले केस में आपने दो हजार का एक दिया, सौ के दिए पंद्रह, अब सौ के पांच बचे हैं, बाकी बचा हुआ पांच सौ से अमाउंट दे दिया, तो पांच सौ के भी बचे हैं, तो आप बचाएंगे कैशियर एज ए कैशियर, तो पांच सौ का एक नोट भी बचा सकते हैं और सौ के पांच भी बचा सकते हैं। फिर तीसरा केस कि आपने सौ के दस ही दिए हैं और बाकी बचा हुआ अमाउंट पांच सौ का दिया है, तो अब देखिए आपने दो हजार दिया, फिर सौ के दस दिए तो हजार दिया, तीन हजार बचा उसको ढाई हजार, तो आप पांच सौ के पांच नोट दे सकते हैं। अभी एक पांच सौ का बचा है डेफिनेटली और सौ सौ के भी बचे हैं, तो कैशियर को बचाना है तो पांच सौ का भी बचा सकता है और सौ सौ के भी बचा सकता है। यानी फिर दो तरीके हैं, या तो पांच सौ का बचाएगा या सौ का बचाएगा। तीसरी चौथी पॉसिबिलिटी क्या कि आपने सौ सौ के मेरे बच्चे इसको सिर्फ पांच दिए, तो आपने दो हजार का एक दिया, सौ सौ के पांच दिए, कुल मिला के उसके पास पहुंचे कितने, दो हजार पांच सौ। अब आपके पास चॉइस नहीं है, आपको पांच सौ के छह के छह नोट इसको पकड़ाने पड़ेंगे इसका अमाउंट पूरा करने के लिए। यानी अब आपके पास बचेगा सिर्फ क्या, पंद्रह सौ के नोट बचेंगे। यानी आपको पांच सौ बचाना है तो एक ही चॉइस है कि पांच सौ सौ के बचा लें। ये वो केस हो गया जब आपने इसको दो हजार का एक नोट दिया। अगली पॉसिबिलिटी क्या, अगली पॉसिबिलिटी बच्चे कि आप इसको दो हजार के दो नोट दे रहे हैं।
भाई के पास कितना पहुंच गया, चार हजार पहुंच गया है, पहुंच गया चार हजार, यस। अब कितने और देने हैं, पंद्रह सौ। अब पंद्रह सौ देने का तरीका, सारे के सारे सौ के दे दिए उसको। अब सारे के सारे सौ के दिए तो भी पंद्रह ही दोगे, यानी आपके पास सौ के पांच बचेंगे, पांच सौ के तो बचेंगे ही बचेंगे, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। यानी आप पांच सौ का भी बचा सकते हैं, सौ का भी बचा सकते हैं, दो तरीके। फिर आपने यहां क्या किया, ये समझ में आया मैंने क्या किया था कि भाई मैंने दो हज़ार के दो दिए तो चार हज़ार पहुंच गए, और जो पंद्रह सौ देने थे सारे सौ सौ के से निपटा दिया। अब मैंने पंद्रह सौ को एक तरीका किया कि पांच सौ का एक दिया, सौ के दस दिए, अभी भी पांच सौ का बचा है, सौ का भी बचा है, यानी अभी भी दो तरीके, या तो पांच सौ का एक बचाऊंगा या सौ सौ के दो, पांच बचाऊंगा, ठीक। फिर कौन सा और कौन सा तरीका, भैया चार हजार ये हो गया और मैंने अब इसको जो है क्या किया, पांच सौ के दो दिए, पांच हजार हो गया, अभी भी पांच सौ का भी बचा है, सौ का भी बचा है, दो तरीके फिर हो गए। यस बिल्कुल हो गए, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। और लास्ट में कौन सा कि मैंने इसको ये दिया और सारे के सारे मैंने पांच सौ के पकड़ा दिए, तीन पांच सौ के पकड़ा दिए, तो अभी भी तीन पांच सौ के बचे हैं, सौ के भी बचे हैं, यानी मेरे पास सौ के पांच, पांच सौ का एक, दोनों तरह से बचाने की चॉइस है, यानी ये दो तरीके और, और यहाँ गेम खत्म। आपको समझाने के लिए फिर भी इतना समय लगा, यदि आपको समझ में आ गया होगा तो ये फटाफट से हो गया होगा। तो आपके पास टोटल चॉइस कितनी हो गई भाई, देखो आठ ये हो गए और छः ये हो गए, तो टोटल हो गई फोर्टीन। अब इसने क्या कहा है कि भाई total number of ways N है तो एन बाई टू बता दो आप, तो एन बाई टू कितना हो गया, एन यदि फोर्टीन है तो एन की वैल्यू आपके पास सेवन आ गई, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन, ये प्योर मजदूरी वाला क्वेश्चन है, जैसा मैंने कहा ये पाँच सात दस बारह पंद्रह वाले केसेस काउंट करने वाले क्वेश्चन आ रहे हैं पिछले कुछ सालों से, तो हमें इस तरह के क्वेश्चन से इरिटेट नहीं होना है, समझ के फोकस होके हम उसमें एक तरीका होगा जिसमें वो सारी चीज़ें आसानी से की जा सकती है। जैसे इसमें मैंने आपको बताया ना कि क्या तरीका है बच्चे, इसमें सबसे बढ़िया तरीका ये कि आपको देना है इतना अमाउंट, आपके पास है इतना, यानी आपको बचाना है पाँच सौ। अब पाँच सौ बचाना है तो दो ही तरह से बचा सकते हैं, तो सौ सौ के पाँच बचाएं या फिर एक पाँच सौ का बचाएं। यदि ये समझ में आता है तो सारी चीजें आसान हो जाती हैं। और ये भी आपको ध्यान रखना है, इस भाई को देते वक्त मुझे पता है कि मैं दो, दो हज़ार का कम से कम एक नोट इसे देना पड़ेगा, मैक्सिमम दो दे सकता हूं, तो इसी में मेरा काम चल जाएगा। यहां जैसे ही किया, इसके बाद मैंने चॉइस कैसे काउंट की कि मैं एज ए कैशियर पाँच सौ रुपए कितने तरीके से बचा पा रहा हूं, क्या पाँच सौ में सौ सौ के पांच से ही बचा पा रहा हूं, या मैं दोनों तरीके हैं कि पाँच सौ के सौ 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 के पाँच भी बचा लेता हूँ या फिर मैं पाँच सौ का एक बचा लेता हूँ। जी हाँ, इसीलिए मैंने वन टू में ही खेला है। देखिए वन का मतलब है उसके पास एक ही चॉइस है पाँच सौ रुपये बचाने की, या तो पाँच सौ का एक या सौ सौ के पाँच। और टू का मतलब है उसके पास दोनों चॉइस है, पाँच सौ का एक भी बचा सकता है, सौ सौ के पाँच भी बचा सकता है। बस इसी पर हमने काम किया, वन टू वन टू में सारा खेला। ठीक, अगला क्वेश्चन क्या कहता है बच्चे, ये आ गया हमारे पास, ये भी एक बढ़िया क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में कहीं ना कहीं इस क्वेश्चन को लेने का रीजन जो है, एक तो principle of mathematics, principle of inclusion and exclusion, pi जिसे बोलते हैं आप, और काफी सारे लोग इसको सेट थ्योरी से रिलेट करके पढ़ा पढ़ाते हैं और सेट थ्योरी से रिलेट करके ही बच्चे भी पढ़ते हैं। मैं ये कहता हूं कि प्रिंसिपल ऑफ इंक्लूजन एक्सक्लूजन में बहुत रेयरली सेट थ्योरी का वेन डायग्राम बनाने की जरूरत पड़ती है। एक बहुत फिनोमिनल अप्रोच है, उस अप्रोच को यदि आपने पकड़ लिया तो सब चीजें ऐसे क्वेश्चंस में आसान हो जाती हैं। तो इस क्वेश्चन की खासियत क्या है, एक तो इसकी लैंग्वेज से इसको डिकोड करना कि क्या बंदा चाह रहा है। दूसरी बात, इसमें ग्रुपिंग का कॉन्सेप्ट यूज होता है कि डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट के यदि आपको ग्रुप बनाने तो ग्रुपिंग कहते हाँ कैसे बनाई जाती है, कैसे ग्रुप्स तैयार किए जाते हैं, ग्रुप बनाने के तरीके कितने हैं, ये कैसे निकाला जाता है, उसका फॉर्मूला याद है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो फॉर्मूले में भी यदि वो है तो कब क्या चेंज होना है वो सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, वो भी यूज हो रहा है। और प्रिंसिपल ऑफ इंक्लूजन एक्सक्लूजन भी बड़े स्मार्टली यहाँ पर यूज करेंगे। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं क्या कहता है। There are four pairs of shoes of four persons with different sizes in a shoe rack. A person can distribute these shoes to above four persons such that each receives any two shoes and no one get his own complete pair in m number of ways, then largest digit in m is. क्या है देखिए, आपकी समझ में आया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो मैं ब्रीफ करता हूँ, समझाता हूँ। पीएनसी में एक बड़ी विडंबना है पीएनसी के क्वेश्चंस में कि एज अ टीचर कई बार हमें मैथ्स से ज़्यादा इंग्लिश समझानी पड़ पड़ती है, अंग्रेजी समझानी पड़ती है, और मुझे कई बार इस पर बड़ा खौफ आती है। क्यों? आप सभी बड़े लोग, हाँ, मैं मेरे बच्चों को जो है सबको मैं हमेशा दोस्त कहता रहा हूँ और मैं बड़ा मानता हूँ आपको मुझसे। क्यों? क्योंकि मैं सिर्फ एक सब्जेक्ट डील कर रहा हूँ मैथ्स, और वो भी 25 साल हो गए भाई, और आप एक ही साल दो ही साल में तीन तीन सब्जेक्ट को उस लेवल तक, jee advanced के लेवल तक डील कर रहे हैं। और जो अभी ये वीडियो देख रहे हैं वो वो सब पढ़े लिखे लोग हैं जिन्होंने मेन से एडवांस के लिए क्वालिफाई किया। यानी वो जो चौदह साढ़े चौदह लाख लोगों ने एग्जाम दिया उसमें से सेलेक्टेड दो लाख बच्चा है, डेढ़ से दो लाख बच्चा वो यहाँ पर है। यानी एक तरह से उन साढ़े चौदह लाख का क्रीमी पार्ट जो है वो सामने है। तो आप निश्चितः मुझसे बड़े हैं। लेकिन जैसे मैंने कहा कि मुझे कई बार कॉफ होती है, वो ये होती है क्योंकि आप में से मैक्सिमम बच्चा ऑलमोस्ट 99.99% बच्चा जो है वो वो है जो अंग्रेजी माध्यम में पढ़ा हुआ है, कॉन्वेंट एडुकेटेड। और हम ठहरे, देखो ठेठ आ गई लैंग्वेज भी वही आ जाएगी, हम ठहरे ठेठ गंवार, हिंदी माध्यम में पढ़े विद्यार्थी, सरकारी स्कूल, हिंदी माध्यम में भी सरकारी, हालांकि बोलना नहीं चाहिए ऐसे खुले प्लेटफॉर्म पर, लेकिन इस देश की विडंबना है कि सरकारी एजुकेशन सिस्टम जो है उसका नाम लेते ही जो पिक्चर सबके दिमाग में सेट होती है वो बहुत गंदी है। और ऐसा नहीं है कि वो पिक्चर एक मेंटेलिटी की वजह से सेट हो रही है। स्कूल्स अच्छे हाँ कंडीशन में नहीं, वाकई स्कूल्स की कंडीशन बहुत बुरी है, बहुत बुरी है, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। एक इतने बड़े देश, इतनी बड़ी अर्थव्यवस्था जहां पर है, उसमें और एजुकेशन जैसा मामला जो प्राइम होता है, सबसे पहली रिक्वायरमेंट होती है किसी भी देश के लिए, वो होती है एजुकेशन और हेल्थ। फॉर्चुनेटली या अनफॉर्चुनेटली जो भी आपका है, कोविड के बाद थोड़ा सा हेल्थ सिस्टम अपग्रेड हुआ है, हालांकि मैंने कहा ना थोड़ा सा हुआ है। सरकारी हॉस्पिटल्स में जाके देखेंगे तो बहुत बुरी स्थिति होती देखने को मिलेगी। ऐसा ही कुछ एजुकेशन सिस्टम के साथ भी है। मेरा यहाँ इस प्लेटफॉर्म से सरकार से निवेदन है कि आप सभी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, सभी दिशाओं में कर रहे हैं, हमारे एजुकेशन सिस्टम पर भी थोड़ा ध्यान दें और सरकारी स्कूलों को जो उनकी एक पिक्चर दिमाग में सेट है उस पिक्चर से बाहर निकाल के लेके आए। यकीनन इसके लिए राजनीतिक इच्छा शक्ति की बहुत हद तक ज़रूरत है, लेकिन मैं मानता हूं कि मेरे देश के जो राजनेता हैं उनके अंदर इच्छा शक्ति की कोई कमी नहीं है, वो चाहें तो कर सकते हैं। तो एक मेरी रिक्वेस्ट है आप सभी नेताओं से इस प्लेटफॉर्म के थ्रू यदि कभी ये वीडियो कहीं कैसे पहुंचे कि हमारे इन बच्चों पर थोड़ी सी कृपा करें। हर कोई अच्छे प्राइवेट स्कूल में पढ़ाने के लिए सक्षम नहीं है अपने बच्चों को, तो सरकारी स्कूलों का ढांचा यदि सुधारा जाए हर तरह से, चाहे वो इंफ्रा की बात है, चाहे वो टीचर्स के लेवल पे, आप में से हो सकता है काफ़ी लोग ये मानते हो कि टीचर्स तो वहाँ सब एडुकेटेड हैं, अनडाउटली एडुकेटेड हैं, लेकिन कितना दे रहे हैं इस पर थोड़ी सी नज़र रखी जानी चाहिए। जी हाँ बच्चे, तो चलिए हम इसी पे आते हैं। ये सब तो बातें चलती रहती हैं कि भाई यहाँ पर क्वेश्चन क्या कह रहा है। मैंने कहा ना कि अंग्रेजी सिखानी पड़ती है कई बार, किसको, एक सरकारी स्कूल में पढ़े हुए हिंदी माध्यम के विद्यार्थी को, कॉन्वेंट एडुकेटेड बच्चों को पीएनसी प्रोबेबिलिटी के अंदर हिंदी समझानी पड़ती है कि इसका मतलब ये है।
ठीक, हालांकि मैं मानता हूं कि आप सब जो है, सबका वोकेबलरी जो है मुझसे कहीं ज़्यादा अच्छा है, प्रोनाउंसिएशन मुझसे कहीं ज़्यादा अच्छा है। मुझे तो इंग्लिश बोलनी भी नहीं आती सही तरह से, सही बताऊं तो सुनते हैं तो समझ लेते हैं, बट बोलना उतना अच्छा नहीं आता। चलिए, मैं बहुत ब्लंट हूँ, मैं जो जो है मेरे अंदर कमियां मैं उनको बिल्कुल एक्सेप्ट करता हूँ, खुले प्लेटफॉर्म पे एक्सेप्ट करता हूँ। जी हाँ बच्चे, यहाँ पे there are four pairs of shoes of four person, कहता है चार पर्सन हैं, उनकी साइज डिफरेंट है सबकी, और उन सब के चार पेयर ऑफ शूज जो है यानी आठ जूते हैं, वो एक शू रैक में रखे हुए हैं। तो ये कहता है एक बंदा है जो इन आठों जूतों को चारों लोगों में बांट रहा है, और वो बंदा बिल्कुल लेमैन है, उसे कुछ नहीं पता, उसे ना कलर समझ में आता है, ना साइज समझ में आती है, ना उसे शूज में लेफ्ट राइट समझ में आता है। उसको बस इतना समझ में आता है कि हर बंदे के दो पैर हैं, हर पैर में एक जूता चाहिए, तो उसे दो जूते दे दिए जाएं। वो बस इतना सा जानता है। अब आप इसको कैसे भी समझ लें कि भाई बहुत हाई हो रखा है, सैटरडे नाइट होगी शायद जब वो ऐसा कर रहा होगा, भाई ने लगाई हुई होगी। जी हाँ, कुछ भी हो सकता है, आप कुछ भी समझें, लेकिन बस ये है कि वो बंदा जो शूज यहाँ दे रहा है ना चारों को, वो ऐसा है जिसे कुछ नहीं पता, कोई होश नहीं है। वो रैंडमली कोई भी दो जूते उठा के दे सकता है, वो अलग अलग नंबर के दो जूते दे सकता है जिसमें एक लेफ्ट एक राइट हो, वो अलग अलग नंबर के दोनों लेफ्ट वाले जूते भी दे सकता है, यानी वो कैसे भी दो जूते उठा के दे देगा। तब क्या रहा है कि भाई, तो कहता है देखिए यहां पर shoe rack, a person can distribute these shoes to above four persons such that each receive any two shoes, कोई से भी दो जूते मिलते हैं, and no one get his own complete pair, किसी को भी खुद के दोनों नहीं मिल रहे हैं। खुद का एक मिल सकता है, हो सकता है कि एक मिल जाए, लेकिन कंप्लीट पेयर यानी उसका काम नहीं बन रहा है, उसके पैरों में पहनने लायक सिचुएशन नहीं बन रही है। ठीक, तो कहता है कि ऐसा m number of ways से किया जा सकता है, तो आप m निकाल दो, फिर m में जो लार्जेस्ट डिजिट होगी वो हमें आंसर करनी होगी। यानी हमें क्या करना है, हमें उन आठ जूतों को चार लोगों में दो दो हाँ करके बांटना है, और ऐसे बांटना है कि किसी के पास भी खुद का कंप्लीट पेयर ना पहुंचे। ठीक, अब यहां कैसे करेंगे इसको समझेगा। इसमें बच्चे मेरे पास आठ जूते हैं, पहले मैं आठ जूतों के दो दो के चार पेयर बनाऊंगा, दो दो के चार ग्रुप बनाऊंगा। ये आठ जूतों को दो दो के चार ग्रुप में लिखने का तरीका, चार ग्रुप में बदलने का तरीका आप सबको पता होगा कि मान लीजिए मेरे पास बीस ऑब्जेक्ट हैं और मुझे चार ग्रुप बनाने हैं, और मान लो ऐसे बनाने हैं जिसमें दो में, हाँ मान लो दो में छः छः हों और दो में चार चार हों, तो फिर छः छः दो में होंगे तो सिक्स फैक्टोरियल पावर टू आएगा, चार चार दो में होंगे तो फोर फैक्टोरियल पावर टू आएगा, और इन दोनों की पावर का फैक्टोरियल भी नीचे आएगा। ये सब आपने पढ़ा हुआ होगा कि ऑब्जेक्ट्स की ग्रुपिंग कैसे की जा जाती है। तो यहाँ पे वही मैंने आठ जूतों के दो दो के चार ग्रुप बनाए, इस पावर का फैक्टोरियल मैंने बगल में लिख लिया। और अब ये जो चार ग्रुप बने ना मेरे बच्चे, मैंने क्या किया, इन चारों ग्रुप को चार लोगों में बांट दिया। दो दो के मैंने चार ग्रुप बना लिए। अब एक पेयर किसी को दे दिया, एक पेयर किसी को दे दिया, एक पेयर किसी को दे दिया, ये चार पेयर मेरे पास है, इनको चार लोगों में आगे पास करने की चॉइस मेरे पास फोर फैक्टोरियल। इसमें मैंने कुछ भी ध्यान नहीं रखा, ये मैंने फ्री होके किया, रैंडमली किया, कोई कंडीशन मैंने ध्यान नहीं रखी, इजंट इट? यस। फिर मेरे बच्चे मैं अगला क्या कर रहा हूं उसको समझिएगा। इसमें से मैं वो केस माइनस कर रहा हूं जब किसी खुश नसीब के पास उसका खुद का कंप्लीट पेयर आ जाता है, क्योंकि मुझे वो नहीं चाहिए। मुझे बोला है किसी के पास भी उसका खुद का पेयर नहीं आना चाहिए, तो मैं पहले उस खुश नसीब का सिलेक्शन करता हूं फोर सी वन से, उसको उसके दोनों जूते दे देता हूं। अब अब बाकी बचे हुए छह को तीनों में दो दो, बचे हुए तीन लोगों में दो दो करके बांटूंगा, फ्री होके बांटूंगा, अब किसी कंडीशन का ध्यान नहीं रखूंगा। तो यहां पर मैंने क्या किया, बचे हुए छह जूतों के दो दो के तीन पेयर बनाए, उसका तरीका ये है, और इन तीनों पेयर को तीनों लोगों में बांट देने का तरीका ये रहा। अब मैंने टोटल में से वो केस माइनस कर दिया जब एक बंदे के पास खुद का कंप्लीट पेयर आ गया। अब क्या करना है बच्चे, अब हमें करना है जब दो बंदों के बाद पास खुद का कंप्लीट पेयर आ जाए तो हमें क्या करना पड़ेगा, क्योंकि हमें वो भी नहीं चाहिए, तो हम फोर सी टू से पहले उन दो बंदों का सिलेक्शन करते हैं जिनको उनके कंप्लीट पेयर देने हैं, इनको उनके पेयर दे दिए सेलेक्ट करके, और फिर बचे हुए चार जूते जो हैं उनके दो दो के दो पेयर बनाए। दो दो के दो पेयर बनाने का तरीका ये, और फिर इनको उन दोनों में बांटने का तरीका ये। ये वो केस है जब दो लोगों के पास उनका कंप्लीट पेयर आया। फिर अब कौन सा केस लेना है? यस, आपने सही कहा, अब चार कंप्लीट, तीन कंप्लीट पेयर, कि भाई तीन लोगों को उनका कंप्लीट पेयर दिया गया, तो पहले फोर सी थ्री से चार का सिलेक्शन कर लिया, तीन का सिलेक्शन कर लिया, इनको इनका पेयर दे दिया, बचे हुए दो जूते उसको दे दिए। यही है ना। अब सोचो बचे हुए दो जूते उसको दे दें तो मेरे पास कोई चॉइस है? कोई चॉइस नहीं।
क्यों? ये आप देखो, दो जूतों का आपको पेयर बनाना है, two factorial upon two factorial, और टू फैक्टोरियल आपको फिर क्या करना है, जी हाँ, फिर एक जो बचा उसको देना है। तो कुल मिला के जैसी आपने चार में से तीन का सिलेक्शन किया मेरे बच्चे, क्या हुआ, उन तीनों का आपने उनके पेयर दे दिए। अब बचा हुआ चौथे के पास जाएगा ही जाएगा, चॉइस आपके पास है ही नहीं, यानी वन। अब आप एक बात देख रहे हैं कि मैंने यहां तो माइनस लगाया, यहां अभी तक मैंने कुछ नहीं लिखा है। प्रिंसिपल ऑफ इंक्लूजन एक्सक्लूजन जो है वो ये कहता है कि बाबू ऐसे क्वेश्चन में दिमाग मत लगाना, प्लस माइनस प्लस माइनस चल के खत्म कर देना। जी हाँ, तो ये प्लस ये माइनस, यहां माइनस यहां प्लस। अब ये खेला क्या चल रहा है, जी हाँ मैं खेला समझा देता हूं ताकि आपका एक बढ़िया से रिवीजन हो जाएगा और किसी क्वेश्चन में ऐसा कॉन्सेप्ट कभी लगाना पड़ा तो आप आसानी से कर सकते हैं। मेरे बच्चे, मैंने पहले टोटल केस निकाले, उसमें से वो केस माइनस किया जब किसी एक को उसका कंप्लीट पेयर मिला। मैंने उसके लिए उस बंदे का सिलेक्शन किया, बाकी को मैंने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया फ्री होके। फिर मैंने जब दो बंदों को, यहां पर हमें प्लस लिखना था भाई, हम यहाँ माइनस तो हम उल्टा लिख दिया ना, यहाँ प्लस यहाँ माइनस है ना। तो अब मैंने ये वाला प्लस और ये माइनस क्यों किया, मैंने बोला था ऑल्टरनेट प्लस माइनस, तो ऐसा क्यों किया कि देखिए ये वो केस है जब दो लोगों को उनका कंप्लीट पेयर मिला। वो आपने कैसे किया, पहले दो का सिलेक्शन किया, उनको उनका पेयर दिया, बचे हुए चार जूते दो दो के दो ग्रुप बना के दो लोगों में बांट दिए, वो फ्री होके बांटे, उसमें आपने ध्यान नहीं रखा। ये जो डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं ये फ्री होके कर रहे हैं, इसमें कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। ये डिस्ट्रीब्यूशन फ्री होके कर रहे हैं, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। ये डिस्ट्रीब्यूशन फ्री होके किया है, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं। अब आप देखिए खेला हो क्या रहा है कि मैं यहां पर ये जो चाह दो बंदों को उनका पेयर मिला है, ये ऐड क्यों कर रहा हूं जबकि मुझे ये माइनस करना चाहिए था, मैं ऐड क्यों कर रहा हूं उसको देखिएगा। मेरे बच्चे मान लीजिए जो चार बंदे हैं वो ए बी सी डी हैं, मैंने फोर सी वन से ए का सिलेक्शन किया, उसको उसका पेयर दे दिया, ये फ्री हो गया, खुद का पेयर मिल गया। और जब मैंने बाकी छह जूतों को तीन लोगों में फ्री होके बांटा, तब फॉर्चुनेटली बी को उसका पेयर मिल गया। हाँ, यानी अल्टीमेटली ए और बी दोनों के पास उनके पेयर आ गए। ए और बी दोनों के पास उनके पेयर आए, वो यहां पर माइनस हो चुका है, और माइनस ही नहीं दो बार हो गया। क्यों कि बेटा फोर सी वन से आपने ए को सिलेक्ट किया, फ्री होके जब डिस्ट्रीब्यूशन किया तब बी को मिल गया। यही कब माइनस हो गया, जब फोर सी वन से आपने बी का सिलेक्शन किया, उसको उसका पेयर पहले दे दिया, और फ्री होके जब डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हो तब ए को उसका पेयर मिल गया। यानी ए और बी दोनों के हाथ में उनके पेयर आ गए। ये चीज यहां दो बार माइनस हो गई, करनी एक ही बार।
इसलिए हमने एक बार इसको क्या किया, ऐड किया। ये प्रिंसिपल ऑफ इंक्लूजन एक्सक्लूजन की ब्यूटी है कि आप जब फ्री होके कोई काम करें, फिर वो रेस्ट्रिक्शन जो आपको नहीं चाहिए वो एक दो तीन पर लगाते हैं, सबको माइनस नहीं करना है। आप जब इसको माइनस करोगे तो अगला वाला जो एक बार माइनस करना था वो दो बार यहां हो चुका होगा। यही स्थिति इसकी भी है। ये यहां पे देखोगे तो तीन बार यहां माइनस हो गया, तीन बार यहां ऐड हो गया, तो एक बार अभी माइनस करना बाकी है, ये चलेगा। ये जो नंबर आएगा ये आपको कैलकुलेट करना है, और मुझे नहीं लगता कि ये कोई बहुत बड़ा गेम है, आसानी से आप कैलकुलेट करके वैल्यू तो निकाल ही सकते हैं, निकाल सकते हैं ना। जी हाँ, इसमें जो लार्जर डिजिट आएगी वो नाइन आएगी, मैं आपको बता देता हूँ कि उसका आंसर नाइन आएगा। आप ये वैल्यू आप मुझसे ना निकलवाएं, ये तो आप सब कैलकुलेट कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। Is it clear? Yes. हाँ जी, तो ये था इस क्वेश्चन का सारा का सारा खेल। यहाँ से हमने प्रिंसिपल ऑफ इंक्लूजन एक्सक्लूजन भी देखा, बड़ी आप बड़ी प्यारी चीज़ है, और आपने देखा कहीं वेन डायग्राम बनाने की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, मैक्सिमम क्वेश्चन में नहीं पड़ती, कोई बहुत रेयर, मैंने तो नहीं देखा जेई में किसी क्वेश्चन में आज तक कभी जरूरत पड़ी हो प्रिंसिपल ऑफ इंक्लूजन एक्सक्लूजन में वेन डायग्राम की। जी हाँ, अगला, The number of ways in which three children can distribute 10 tickets out of 15 consecutively numbered tickets themselves such that they get consecutive blocks of 5, 3, 2 tickets is। बहुत प्यारा क्वेश्चन है। जैसा मैं अभी अपने क्लास में भी सेशन में दो या तीन बार बोल चुका हूं, क्वेश्चन को आप अप्रोच कैसे कर रहे हैं, देख कैसे रहे हैं, ये पीएनसी प्रोबेबिलिटी में बहुत मायने रखता है। जी हाँ, ये क्वेश्चन उसका एक सटीक एग्जाम्पल है। क्वेश्चन क्या कह रहा है उसको समझिए। क्वेश्चन कह रहा है बच्चे कि कुछ ऐसा है, 15 टिकट्स हैं, 1 से लेके 15 तक के नंबर वाले हैं, इनमें से 10 टिकट सेलेक्ट करने हैं। ठीक, अब 10 टिकट सेलेक्ट कैसे करने हैं? टिकट्स देमसेल्व्स कि भैया तीन लोग हैं, the number of ways in which three children, तीन बच्चे हैं जो यहां से 10 टिकट उठाने वाले हैं, और वो 10 टिकट कैसे होंगे कि एक के पास 5 टिकट होंगे, एक के पास 3 होंगे और एक के पास 2 होंगे। और सिर्फ इतना ही नहीं कि एक के पास 5, एक के पास 3, एक के पास 2, वो ये भी कह रहा है कि जिसके पास 5 है वो कंसेक्यूटिव 5 नंबर हैं। जैसा नॉर्मली आप देखते हैं ना कि यदि हम मूवी देखने जा रहे हैं या हम आईपीएल का मैच देखने जा रहे हैं तो हमारी कोशिश क्या होती है कि हम 5 लोग जा रहे हैं तो 5 कंसेक्यूटिव टिकट्स मिले, लगातार सीट मिले ताकि हम एक साथ एंजॉय कर पाए। दो लोग हैं तो दोनों अगल बगल में ही हों। तो वैसा ही कुछ यहाँ पर है कि वो ये कह रहा है कि भाई यदि किसी ने पांच लिए हैं तो वो कंसेक्यूटिव फाइव है, वो एक वन से लेके फाइव भी हो सकता है, टू से सिक्स भी हो सकता है, वो टेन से फोर्टीन भी हो सकता है, वो सिक्सटीन से, हाँ सॉरी इससे क्या कहते हैं, इलेवन से फिफ्टीन भी हो सकता है। जो भी है वो पांच लगातार है। ऐसे ही जो इसने तीन उठाए वो तीन लगातार हैं, और जिसके पास दो हैं उसके पास दो लगातार है, एडजेसेंट है। यानी जो यहां से पांच उठा रहा है वो कहीं से भी उठाएगा, लेकिन उठाएगा कौन से? कंसेक्यूटिव। तीन उठाने वाला भी तीन कंसेक्यूटिव उठाएगा, दो उठाने वाला भी दो कंसेक्यूटिव उठाएगा। तो ऐसा कितने तरीके से किया जा सकता है? जब आपने अप्रोच किया होगा तो मैक्सिमम लोगों ने इसमें केसेस बनाए होंगे, खतरनाक खतरनाक, ये वाला हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा, फलां हो जाएगा, फलां हो जाएगा, और उसमें जो कैलकुलेशन हुई होगी उनमें से शायद किसी का आंसर ऐसा मैच भी नहीं करा होगा। कैसे करना है, इसको देखने का नजरिया कैसे है मेरे बच्चे समझिएगा। ये ब्लॉक है जिसमें एक दो तीन चार पाँच है, ये एक ब्लॉक है जिसमें एक दो तीन है, ये एक ब्लॉक है जिसमें दो है। ये पांच कंसेक्यूटिव टिकट्स हैं, ये तीन कंसेक्यूटिव टिकट हैं, ये दो कंसेक्यूटिव टिकट हैं। मैं अब क्या कर रहा हूं उसको समझिएगा। मैं ये कर रहा हूं कि मेरे लिए ये एक ऑब्जेक्ट है, मेरे लिए ये एक ऑब्जेक्ट है, मेरे लिए ये पूरा एक ऑब्जेक्ट है। कितने ऑब्जेक्ट हो गए? तीन ये हो गए, और पांच टिकट बच गए, क्योंकि आपने पंद्रह में से उठाए तो दस ही, पांच बच गए, तो पांच बचे हुए टिकट जो हैं और हैं। वो हर टिकट एक ऑब्जेक्ट है मेरे लिए। कुल कितने ऑब्जेक्ट हो गए? आठ हो गए, बिल्कुल। अब मैं क्या कर रहा हूं कि ये आठ जो हैं ऑब्जेक्ट, ये आठ जगह पे रखे हुए थे, तीन छह सात आठ, ये आठ ऑब्जेक्ट हैं, ये आठ जगह पे रखे हुए थे। मैंने यहां से इनको उठाया। किनको उठाया? इन तीन को। इन आठ में भाई ये आठ जो ऑब्जेक्ट हैं ये आठ जगह पे रखे हुए थे, मेरे लिए अब ये एक ऑब्जेक्ट है। मैंने क्या किया, यहां रखे हुए आठ ऑब्जेक्ट में से तीन ये ऑब्जेक्ट उठाए। अब हो सकता है ये यहां रखा हो, हो सकता है ये यहां रखा हो, हो सकता है ये यहां रखा हो। तो ये कहीं ना कहीं आठ में से तीन जगह से उठाए गए हैं। तो आठ में से तीन जगह को सेलेक्ट करने की चॉइस एट सी थ्री, बिल्कुल। अब मान लो मेरे बच्चे ये तीन सेलेक्टेड जगह हैं एट सी थ्री से, इन तीन जगह पर इन तीन को बैठाने का तरीका कितना है? P factorial.
कैसे? हो सकता है यहाँ पांच वाला ब्लॉक हो, यहाँ तीन वाला ब्लॉक हो, यहाँ दो वाला ब्लॉक हो। सकता है यहाँ दो वाला, यहाँ तीन वाला, यहाँ पांच वाला। हाँ, कुछ भी हो सकता है। ये तो तीन जगह है जहां से तीन ब्लॉक उठाए गए, कौन सा कहां से, वो तो तीन जो हमारे पास थ्री फैक्टोरियल चॉइस है। यस, अब गेम यहां खत्म नहीं हुआ, ये एक ऑप्शन दिया है उसने, लेकिन गेम खत्म नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि भाई ये जो तीन उठाए इनको उठाना नहीं है, इनको इन तीन लोगों में बांटना भी है। भाई किसके पास पांच वाला आया, किसके पास तीन वाला आया, किसके पास दो वाला आया, ये भी तो मैटर करता है ना लाला। हम्म, बात तो सही है, मैटर तो करता है, और ये भी मैटर करता है। तो ऑब्वियस सी बात है, इन सेलेक्टेड तीन ऑब्जेक्ट को तीन लोगों में बांटने का तरीका थ्री फैक्टोरियल, तो मेरा answer eight C three, three factorial का स्क्वायर एट सी थ्री और एट सी फाइव तो इक्वल होता है। अब देखो आपने जो अप्रोच लगाई और जो यहां लगी है, ये पीएनसी की ब्यूटी है। जब पीएनसी पढ़ते हैं तब भी हम ऐसे क्वेश्चन कराते हैं कि देखो बच्चे, ये आपने शायद अप्रोच लगाया होगा और इसका ये ऑप्टिमाइज अप्रोच है। वहां से जो थॉट निकल के आते हैं उस वक्त पढ़ते वक्त, वो आपके इस दिमाग को रिफाइन करता है। और पीएनसी क्यों मेरे दिल के नज़दीक है, उसके लिए सिर्फ यही नहीं कि इसने मुझे बहुत कमा के दिया है, एक रीज़न ये भी है कि वाकई ये वो जो चौथा सब्जेक्ट एग्जाम का है, मेंटल टेम्परामेंट या एप्लीकेशन ऑफ माइंड, वो इम्प्रूव करता है, बहुत ज़बरदस्त तरीके से इम्प्रूव करता है। पूरे मैथ्स के सिलेबस में ये एक इकलौता चैप्टर है जो आपके उस थॉट को इम्प्रूव करेगा। आप कहेंगे प्रोबेबिलिटी भी करता है, प्रोबेबिलिटी में वही पार्ट करता है जो पीएनसी से रिलेटेड है, बाकी तो प्रोबेबिलिटी पीएनसी के अलावा वाला पार्ट जो आपके सिलेबस में अल्टीमेट झंड है यार, वो कोई कुछ है क्या उसमें? कुछ भी नहीं है। जी हाँ, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला एक और क्वेश्चन हमारे सामने, इस तरह का क्वेश्चन ये हाँ जो है दो तीन बार अलग अलग तरह से दिया है, मैंने इसको अलग अंदाज में अलग तरह से फ्रेम करके यहाँ रखा है। क्या है देखें, ये कहता है eight cards are and eight envelopes are numbered one two three four five six seven eight. वो कहता है आठ कार्ड हैं और उनके आठ ही एनवलप हैं। कार्ड पर भी वन से लेके एट तक नंबर लिखा हुआ है और एनवलप पर भी वन से लेके एट तक नंबर लिखा हुआ है। Are to be placed in envelope so that each envelope contains exactly one card and no card is placed in envelope bearing the same number. Moreover, the card numbered 2 and 4 always placed in the envelope 1 and 3 respectively, then number of ways placing cards in envelope with above constraint is। सभी समझदार पढ़े लिखे लोगों को समझ में आ गया, डी अरेंजमेंट का क्वेश्चन है। जी हाँ, मैंने आपसे कहा था मैं पूरा पीएनसी कहीं ना कहीं कवर करने का प्रयास करूंगा। Principle of mathematical induction, sorry principle of inclusion exclusion भी हमने कवर किया है। तो अब डी अरेंजमेंट तो बनता ही है। यहाँ पर क्या कह रहा है मेरे बच्चे, ये कार्ड है, मान लीजिए ये कार्ड्स हैं जिनके नंबर हैं one two three four five six seven eight. यहाँ एनवलप्स हैं, इनका भी number one two three four five six seven eight. अब हमें करना क्या है, जी हाँ, हमें क्या करना है उसको समझिए। हमें यहाँ पर बच्चे जो मेन गेम करना है वो गेम क्या है उसको समझिएगा। जो हमें यहाँ पे मेन गेम करना है वो क्या, वो कहता है कि भाई हर एनवलप में एक ही कार्ड आएगा, पहली बात। दूसरी बात कहता है टू वाला कार्ड जो है वो वन में चला गया, यानी टू वाला कार्ड वन में चला गया। इसी तरह से कहता है फोर वाला कार्ड थ्री में चला गया, फोर वाला थ्री में चला गया, यस बिल्कुल फोर वाला थ्री में चला गया। अब कहता है इसके बाद बाकी आप कार्ड बाकी एनवलप में डालने नहीं, एक कार्ड एक एनवलप में डालना है। लेकिन अब ध्यान क्या रखना है, ध्यान ये रखना है कि कोई भी कार्ड उस एनवलप में ना आए जो उसके खुद के नंबर वाला एनवलप है। यानी कार्ड नंबर वन वन में नहीं आना चाहिए, टू टू में नहीं आना चाहिए, थ्री थ्री में नहीं आना चाहिए, फाइव फाइव में नहीं आना चाहिए, सेवन सेवन में नहीं आना चाहिए। अब जब ये पूरा का पूरा ये दोनों नहीं दिया होता तो तो डी अरेंजमेंट थ्योरम लग जाता सीधा का सीधा। कितने ऑब्जेक्ट के लिए, एट के लिए डी एट निकाल लेते आप, तो आपको फॉर्मूला पता होगा। जी हाँ, एन ऑब्जेक्ट्स को डी अरेंज करने का फॉर्मूला आप सबको पता है, n factorial one upon zero factorial minus one upon one factorial plus one upon two factorial minus one upon three factorial plus one upon four factorial minus and so on till आपके पास minus one to the power n one upon n factorial. ये डिरेंजमेंट थ्योरम है और कहीं ना कहीं इसका पैटर्न आपको ये बता रहा होगा जो मैंने अभी अभी कुछ देर पहले सिखाया आपको। Yes, principle of inclusion and exclusion, वहां से निकल के आता है ये। जी हमारा वाला वो जो फॉर्मूला, वो जो तरीका हमने अभी सीखा उसी से निकल के आता है। अब इसमें यह भी समझ में आ रहा होगा आपको कि इन दोनों को लिखने का सच कोई मतलब नहीं होता है, दोनों वन होते हैं, कैंसिल हो जाते हैं। और वो पता भी है, एक इकलौते ऑब्जेक्ट को डीअरेंज नहीं कर सकते। यदि एक ही ऑब्जेक्ट है एक ही जगह, भाई साहब वही आएगा वो, कोई चॉइस ही नहीं आपके पास। दो होंगे ऑब्जेक्ट और दो जगह होंगे तो डीअरेंज हो सकते हैं। तो यहां पे यदि ये नहीं होता तो आप एन की वैल्यू एट रख के आंसर निकाल देते, लेकिन खेला भाई ने यही कर दिया और जेई ने ऐसा किया है। हालांकि दो वाला नहीं दिया, एक एक वाला दिया, लेकिन मैंने दो वाला यहां आपको दिया है ताकि आपको सारी चीजें समझ में आए कि कैसे डील कर।
अब इसका आंसर आप में से काफी लोग अलग अलग तरह से निकाल रहे हैं, मैच कर रहा होगा तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आपको सबसे सटीक तरीका बता क्या मेरे बच्चे उसको समझेगा। पहला केस की जो वन है ये किसमें आ गया, वन टू में आ गया। अब वन यदि टू में आ जाता है तो वन के टू में आने के बाद दो केस बनते हैं। वन के टू में आने के बाद दो केस बनते हैं कि वन टू में आ गया, देखिए वन टू में आ गया और थ्री किसमें आ गया, फोर में आ गया। वन टू में, ताकि ये आपस में हो गया, और थ्री फोर में आ गया, थ्री फोर में आ गया। अब वन टू में आ गया, थ्री फोर में आ गया, तो इनका तो खेल यहीं खत्म हो गया। अब आपके पास क्या बचता है, आपके पास बचता है कि फाइव फाइव में नहीं आना चाहिए, सिक्स सिक्स में नहीं आना चाहिए, सेवन सेवन में नहीं आना चाहिए, एट एट में नहीं आना चाहिए। यानी आपको चार ऑब्जेक्ट को डी अरेंज करना है, यानी डी फोर, इसे हम डी एन बोलते हैं। और मेरा आपसे निवेदन है कि आप D one, D two, D three, D four, D five, D six तक की वैल्यू तो याद कर लें, ठीक है। D one, D two zero, हाँ डी वन तो क्या होता है जीरो, डी टू होता है वन, डी थ्री होता है टू, और डी फोर होता है नाइन, डी फाइव होता है फोर्टी फोर, डी सिक्स होता है टू सिक्सटी फाइव। यहां तक आप याद कर सकते हैं। ये हो गया। इसी तरह से बच्चे डी फोर यानी ये नाइन हो गया। फिर वन टू में आया, उसमें एक दूसरा केस ये भी बनेगा, थ्री फोर में नहीं आया। भाई वन को आपने टू में रख दिया, तब थ्री की दो चॉइस है कि या तो फोर में आ जाए या नहीं आए। फोर में आना वाला हमने ले लिया, अब फोर में नहीं आए तो ये थ्री फोर में ना आए, साथ ही साथ और क्या कंडीशन चाहिए, ये तो ऐसी कैसी चाहिए कि फाइव फाइव में नहीं चाहिए, सिक्स सिक्स में नहीं चाहिए, सेवन सेवन में नहीं चाहिए, एट एट में नहीं चाहिए। तो अब देखो तो आपको ये चार और एक ये पांच को रीअरेंज करना है। भाई ये भी नहीं चाहिए और ये भी नहीं चाहिए, हाँ तो यहां आपके पास क्या आएगा बच्चे, डी फाइव, और डी फाइव की वैल्यू मैंने बताया फोर्टी फोर होती है। क्लियर? ये ये तो हमारा पहला केस हो गया। दूसरे केस में क्या करेंगे, दूस जैसे ही वन को टू में लेके आए, दूसरा केस लेते हैं कि वन टू में नहीं आ रहा है। हाँ कौन सा, वन टू में नहीं आ रहा है, तो फिर यहां पर आपके पास पहला केस वही कि वन टू में नहीं आ रहा है लेकिन थ्री फोर में आ रहा है। हाँ यानी अभी हम इन्हीं का आपस में बात करें तो वन टू में नहीं आ रहा है, थ्री फोर में आ रहा है। अब आपको ये तो चाहिए ही चाहिए, क्या फाइव फाइव में नहीं आना चाहिए, सिक्स सिक्स में नहीं आना चाहिए, सेवन सेवन में नहीं आना चाहिए, एट एट में नहीं आना चाहिए। ये चारों ऐसे नहीं होने चाहिए और ये ऐसा नहीं होना चाहिए। यानी क्या हो गया, D five, oh my God, यानी यहां वापस आ गया फोर्टी फोर। फिर अगली पॉसिबिलिटी कौन सी इसमें, भैया वन टू में नहीं आया और थ्री भी फोर में नहीं आया।
अब थ्री भी फोर में नहीं आया, लेकिन ये तो चाहिए ही चाहिए। फाइव फाइव में नहीं चाहिए, सिक्स सिक्स में नहीं चाहिए, सेवन सेवन में नहीं चाहिए, एट एट में नहीं चाहिए, यानी ये यहाँ नहीं चाहिए, ये यहाँ नहीं चाहिए और ये चारों ऐसे नहीं चाहिए, यानी छह को रीअरेंज करना है बाबू, छह, यानी यहाँ डी सिक्स, डी सिक्स अभी अभी मैंने बोला था, आपने सुना नहीं, पता मुझे कि सुना नहीं सुना, ध्यान रख लेना 265 होता है। ये सब हमने यहाँ वैल्यू रख रख के निकाला। डी फोर यानी एन को फोर रखा, डी फाइव यानी एन को फाइव रखा, डी सिक्स यानी एन को सिक्स रखा, आप चाहें तो निकाल सकते हैं। अब आपको इनका काउंटिंग करना है। 44, 44, 88, 88 और 9, 97, 97 एंड 265, मेरे बच्चे 362 आ गया answer. Is it clear? Yes बाबू, ये क्लियर? तो ये आज का हमारा सेशन, इसमें मैं दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क के लिए छोड़ रहा हूँ। ये क्वेश्चन हैं जो आपको करने हैं, होमवर्क के लिए हैं, और ये वो क्वेश्चन जो मैंने होमवर्क के लिए छोड़े हैं ये PYQs हैं और ये आसान है, ठीक है। कॉन्सेप्ट जो लगेंगे सब हम यहाँ सीख चुके हैं, तो ये होमवर्क वाले क्वेश्चन जरूर करिएगा। और आपसे एक निवेदन है कि कुछ भी लगे तो आप क्वेश्चन के बारे में जो भी आपको लगता है, कहीं कुछ गलत सही, या आपको लगता है कि ये अच्छा लेवल है या बुरा लेवल है, या आपको लेवल कम करना है या लेवल आपको इंक्रीज करना है, आपको कुछ भी लगता है, आप कमेंट बॉक्स में बॉक्स में बोलें ज़रूर। आपको यदि अच्छा भी लगा है तो आपसे निवेदन है कि आप थोड़ा सा अप्रिसिएशन करें, क्योंकि यदि आपको अच्छा लगेगा तो हम इसी लेवल को कंटिन्यू करेंगे, और यदि आपको लगेगा कि नहीं मुझे कमेंट बॉक्स में कुछ ऐसा नहीं दिखेगा, तो शायद हो सकता है मुझे लगे कि नहीं यार उतना रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है क्वेश्चंस पे, शायद बच्चों के लिए क्वेश्चन उस लेवल, हाँ मतलब बहुत ज़्यादा लेवल के हो रहे हैं, तो मज़ा नहीं आ रहा है। क्योंकि मैं ये तो जानता हूँ कि ये जेई के लेवल के ही क्वेश्चन है। यदि कोई कहता है कि नहीं लेवल बहुत हाँ डाउन है, तो भाई मैं आपसे उससे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि क्या आपसे सारे क्वेश्चन बन गए थे पहली बार में, तो ही आप ऐसी बात करें। और जैसा मैं आपसे बोला, हर जगह बोलता आता हूँ, और मैंने आपसे उस दिन भी बोला था जब लॉन्चिंग हुई थी इस कोर्स की, कि बच्चे एग्जाम में आपको झंड क्वेश्चन भी दिखेंगे जो बिल्कुल लल्लू हैं, आपको मीडियोकर एवरेज क्वेश्चन भी दिखेंगे, आपको अच्छे क्वेश्चन भी दिखेंगे और आपको बहुत अच्छे क्वेश्चन भी दिखेंगे। तो सभी तरह के क्वेश्चन एग्जाम में भी आते हैं, तो हम सभी तरह के क्वेश्चन यहाँ भी करें। फिर मैंने आपसे एक और बात कही थी कि जो क्वेश्चन या जो कॉन्सेप्ट रेलेवेंट नहीं है इस वक्त, तो कम से कम उसको हाथ नहीं लगाना है। तो इसलिए कि हम इसी लेवल पर बने रहें और अच्छे क्वेश्चंस आपको लाकर हम कराते रहें, इसके लिए इतना सा निवेदन जरूर है या लास्ट में कुछ तो लिख दिया करें, अच्छा लगता है। और जैसा मैंने आज एक कमेंट देखा, उसमें कुछ लिखा था, मैंने बच्चे को क्लियर भी किया। यदि ऐसी कोई बात होगी तो डेफिनेटली अगले सेशन में फिर हम हमारे इस वाले लेक्चर के कमेंट्स को देखेंगे और उन पर जो जो रिस्पॉन्स हाँ बनता है जेन्युइनली वो करेंगे, ठीक है। तो अच्छा बच्चे, एक बार फिर मैं आपसे यहाँ विदा लेता हूँ अगले लेक्चर तक के लिए। अगले लेक्चर तक हाँ जो है मुझे आपका इंतज़ार रहेगा और मैं समझता हूँ आपको भी शर्मा जी का इंतज़ार रहेगा। जी हाँ, शर्मा जी की शक्ल चाहे कितनी बुरी हो, चाहे बोलना उतना अच्छे से नहीं आता हो, लेकिन जेई के लेवल का कुछ तो करा ही देते हैं अनुभव के आधार पर, तो इतना तो झेला जा ही सकता है। जी हाँ, तो मिलते हैं बच्चे एक बार फिर अगले सेशन में, और अगले सेशन में 99% मैं आपके साथ लाइव होने वाला हूँ, ठीक है। All the best.